Hello everyone, good morning, welcome to Glance Academy. तो दोस्तों आज हमारा दूसरा सेक्शन शुरू होगा i Drishti current affairs hand written short notes का जो रैपिड फायर फास्ट रिवीजन की हमने सीरीज शुरू की है। कल हम लोगों ने National Current Affairs को बहुत ही अच्छी तरीके से सारे टॉपिक्स को कवर कर लिया था कि कौन-कौन से टॉपिक्स में कौन-कौन से पॉइंट अब इंपॉर्टेंट हैं जो आपको एग्जाम्स के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और एग्जाम्स का मतलब हो गया आपका UPPCS प्रीलिम्स 2024 22 दिसंबर को आयोजित होने वाला है और 70 बीपीएससी प्रीलिम्स 2024 13 दिसंबर को आयोजित होने वाला है। उसके लिए ही ये इंपॉर्टेंट सीरीज को मैंने दोबारा शुरू किया है। हालांकि समीक्षा अधिकारी की परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है तो उससे संबंधित कोई भी करंट की जरूरत नहीं है। तो हम लोगों ने कल National Current Affairs पढ़ लिया था, बहुत सारे लोगों ने उस पर सपोर्ट भी किया, प्यार भी दिखाया और कहा भी कि उस सीरीज को कंटिन्यू करें। तो आज हम लोग अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम को करेंगे जिसमें सारे इंपॉर्टेंट चीजों को हम कवर करेंगे। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध है, लेकिन इस समय हम लोग पूरे टॉपिक को नहीं पढ़ेंगे। सभी टॉपिक में कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं, इंपॉर्टेंट लाइन होते हैं, पॉइंट्स होते हैं, बस हम केवल उसे अंडरलाइन करेंगे, उसे ही हम पढ़ेंगे। और ये PDF आप हमारे WhatsApp नंबर से, हमारी टीम से परचेस कर सकते हैं। और जिसने पहले से परचेस कर रखी होगी इस PDF को, तो वो एक से दो दिन का और वेट करे, जब ये पूरी अंडरलाइन या हाईलाइट पॉइंट हो जाएंगे तो उनको PDF प्रोवाइड करा दी जाएगी। टेलीग्राम पे मैं उसकी अपडेट कर दूंगा, ठीक है। और जिन्होंने बिल्कुल भी PDF को नहीं परचेस किया तो वो चाहते हैं कि इस PDF से पढ़ना चाहते हैं तो वो हमारे टीम से कांटेक्ट करके परचेस कर सकते हैं। WhatsApp नंबर वीडियो के नीचे भी दिया है, अदरवाइज मैं लिख देता हूँ 8527594636। और इसकी पूरी कंप्लीट सीरीज आपको i-Drishti के नाम से जो प्लेलिस्ट है उसमें मिल जाएगी। तो शुरू करते हैं पहले भारत और सिंगापुर का संबंध। देखिए, जब भी हम विदेशी संबंध पढ़ेंगे भारत के तो तीन बातों का खासकर ख्याल रखेंगे। क्या क्या ख्याल रखेंगे कि यात्रा जो है कि कब हुई, मुख्य रूप से कि मतलब यात्रा मोदी जी ने की या कोई और व्यक्ति आता है। दूसरा इसमें इंपॉर्टेंट चीज है कि क्या कोई ऐसा महत्वपूर्ण समझौता किया गया जो भारत की अर्थव्यवस्था और भारत की महाशक्ति बनने की ओर अग्रसर हो सकता है। तीसरा, अगर कोई समिट हुआ है, अगर कोई समिट हुआ है तो उसका आयोजन कहाँ पे हुआ है, ठीक है। ये तीन महत्वपूर्ण चीजों को हम ध्यान में रखते हुए ही कवर करेंगे और ज्यादा चीजें इससे नहीं पूछी जाती। जैसे भारत और सिंगापुर की बात करें तो नरेंद्र मोदी जी ने 4 से 5 सितंबर 2024 को सिंगापुर की यात्रा की थी। जो पॉइंट मैं हाईलाइट करके पढ़ा रहा हूं आपको, अब यही आपको मुख्य रूप से रट के जाना है एग्जाम के लिए। और जिन्होंने पहली बार इस क्लास को देखा है तो उनके लिए सलाह होगी कि पहले वो पूरी क्लास को देख ले, पूरे डिटेल से नोट्स को पढ़ ले, जो मैंने ऑलरेडी सारी क्लासेस करा रखी है, इसकी मैराथन देख सकते हो। उसके बाद ये क्लास देखेंगे तो समझ में आएगी, अदरवाइज उनको रटते रह जाएंगे, ठीक है। तो मोदी जी की यात्रा हुई थी सिंगापुर में अभी सितंबर 2024 में। और ध्यान दिया जाए कि इस दौरान वर्ष 2025 में भारत और सिंगापुर के मध्य राजनयिक संबंधों की 60वीं वर्षगांठ सेलिब्रेट की जा रही थी, यानी 60 वर्ष हो चुके हैं 2025 में।
भारत और सिंगापुर के संबंधों के बीच में। अब बहुत सारे यहाँ पे समझौते वगैरह किए गए जो इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन एक समझौता इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत लगातार इको सिस्टम डेवलप कर रहा है किसका, सेमीकंडक्टर प्लांट का। पांच जो है कि सेमीकंडक्टर यूनिट लगाई जा चुकी है। उत्तर प्रदेश ने भी सेमीकंडक्टर पॉलिसी को लागू किया है 2024 की। बहुत सारे प्रयोग इसके किए जा रहे हैं। National Current Affairs में मैंने डिटेल से बताया भी था। तो यहाँ पे भारत और सिंगापुर अर्धचालक पारितंत्र साझेदारी की गई। India Singapore semiconductor ecosystem partnership पे हस्ताक्षर किए गए। तो भारत ने अभी इस बार जब गए थे मोदी जी, तो सिंगापुर में जाके इन्होंने अर्धचालक पारितंत्र यानी सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम पर भी एक समझौता किया। साथ ही साथ यहाँ पर अगर आप देखोगे तो भारत के प्रधानमंत्री जी ने सिंगापुर के शीर्ष नेतृत्व को ग्रेटर नोएडा में होने वाले सेमीकॉन इंडिया प्रोग्राम में आमंत्रित किया था। तो 11 से 13 सितंबर 2024 के मध्य जो ग्रेटर नोएडा में आयोजित हुआ सेमीकॉन इंडिया प्रदर्शनी में भाग भाग लेने के लिए सिंगापुर की अर्धचालक कंपनियों को आमंत्रित किया, क्योंकि सिंगापुर में भी बहुत सारी कंपनियां हैं सेमीकंडक्टर की। तो भारत में अगर उनको आमंत्रित किया गया सेमीकॉन इंडिया प्रोग्राम्स में जो कि नोएडा में आयोजित हुआ, तो कहीं ना कहीं भारत में भी सेमीकंडक्टर की और ये जो पॉलिसी हम लोग इंप्लीमेंट कर रहे हैं ये और तेजी से बढ़ेगी। लेकिन यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज देखने को मिली है कि भारत सरकार के द्वारा लगातार तिरुवल्लुर, जो कि एक क्या है, कवि है या यूं कहें कि एक लेखक है साउथ इंडिया के, ठीक प्राचीन काल के, इनकी जो है कि लगातार संस्थाओं की स्थापना की जा रही है या फिर यूं कहें कि लगातार इन पे प्रमोशन किया जा रहा है या इनका कहीं ना कहीं इनकी सांस्कृतिक विरासत को बनाए रखने का प्रयास किया जा रहा है। तो भारत ने अपना पहला, अगर देखा जाए भारत का जो पहला तिरुवल्लुर सांस्कृतिक केंद्र है वो सिंगापुर में खोलने की घोषणा कर दी गई है। अच्छा, सिंगापुर इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि मैंने आपको एफडीआई के बारे में पढ़ाया था National Current Affairs में या फिर इकोनॉमी में, तो एफडीआई जो सबसे अधिक आता है वो हमारे सिंगापुर से ही आता है। भारत में सबसे नंबर वन पे है सिंगापुर, जो हमारे यहाँ एफडीआई देता है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट अगर हम भारत और ब्रुनेई की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे अगर आप देखोगे कि 3 से 4 सितंबर 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ब्रुनेई की पहली द्विपक्षीय यात्रा की। पहली का मतलब हो गया कि लगभग 10-11 साल से वो प्रधानमंत्री बने हुए हैं, लेकिन कभी उन्होंने ब्रुनेई की यात्रा नहीं की थी। ये पहली बार था कि उन्होंने ब्रुनेई की भी यात्रा की थी और ये किसी भी भारतीय प्रधानमंत्री की ब्रुनेई की पहली द्विपक्षीय यात्रा थी, यानी इससे पहले कभी उन्होंने ब्रुनेई में जाके डायरेक्टली वहां पे कोई समिट नहीं किया, वहां पे कोई यात्रा नहीं की। अगर किसी एनजीओ या किसी ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू अगर मुलाकात हो गई तो हो गई, अदरवाइज पर्सनली जो है कि जाके नहीं की थी। और ये पहली बार था जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां पर गए थे। और साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट चीज आपको पता होनी चाहिए कि प्रधानमंत्री जी ने ब्रुनेई में भी एक भारतीय उच्च आयोग, जिसे एक तरीके से एम्बेसी कह सकते हो, इसका एक नए चांसरी परिसर का उद्घाटन किया। चांसरी एक वहां की जगह है, वहीं पर इस परिसर का उद्घाटन किया गया है। तो भारत का एक उच्च आयोग अब ब्रुनेई में भी हो गया है, चांसरी परिसर के नाम से जाना जाता है। साथ ही साथ प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसी यात्रा के दौरान बांदर सेरी बेगवान, जो कि ब्रुनेई की राजधानी है, यहाँ पर उमर अली सैफुद्दीन मस्जिद का भी दौरा किया था। तो पूछा जा सकता है कि भाई ब्रुनेई की राजधानी कौन सी है जहाँ पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अभी हाल ही में दौरा किया था? तो बंदर सेरी बागवान ये इसकी राजधानी है। और साथ ही साथ एक और इंपॉर्टेंट चीज आपको देखने को मिलेगी कि दोनों देशों के नेताओं ने, दोनों देशों के नेताओं ने बंदर सेरी बागवान से लेकर चेन्नई के बीच में सीधी उड़ान भी भरी है, अर्थात डायरेक्ट अब कनेक्टिविटी हो गई है। इसका मतलब क्या होता है, बहुत सारे देशों में अभी हमने डायरेक्ट कनेक्टिविटी नहीं दिया। अगर आप दिल्ली से उड़ान भरना चाहते हो, अमेरिका की डायरेक्ट मिलेगी, ब्रिटेन की मिलेगी, जर्मनी की मिलेगी, जगह जगह की मिलेगी। लेकिन कई सारे ऐसे देश हैं जहां पे हम डायरेक्ट अपनी कोई उड़ान नहीं भरते हैं, बल्कि दो पार्ट में जाते हैं। जैसे हमने एक देश से दूसरे देश में गए, फिर वहां से तीसरे देश में जाएंगे, ठीक है, ये होता है। इसी तरीके से ब्रुनेई में भी डायरेक्ट कोई उड़ान नहीं थी, लेकिन अब यहाँ पर हो गई है बंदर सेरी बागवान की चेन्नई से। अगर आपको वहां जाना है तो चेन्नई से डायरेक्ट आपको फ्लाइट मिल जाएगी और ब्रुनेई की राजधानी बंदर सेरी बागवान है। तो कई बार होता है ना, एग्जाम में राजधानियां मिलान करने के लिए आता है, तो मैक्सिमम कंट्री की आपको पता होती है, क्योंकि मोदी जी जो है कि कुछ महत्वपूर्ण देशों में ही जाते हैं जहां से भारत के संबंध को महाशक्ति की ओर बढ़ने का मौका मिले। जैसे अमेरिका हो गया, ब्रिटेन हो गया, जर्मनी हो गया, चाइना हो गया, रूस हो गया, ब्राजील हो गया। तो ऐसे देशों की राजधानी तो पता होती है लगभग, लेकिन जो छोटे-छोटे देशों में यात्रा करते हैं ना, तो वहां की कई बार होता है राजधानी मिलान करने के लिए दे देता है, तो इसे याद रख लेना। आगे एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक है भारत और यूक्रेन। अगर मैं आपको बताना चाहूं कि रसिया ने जो यूक्रेन पे आक्रमण किया, इस वजह से जो है कि भारत, और हालांकि रसिया का पहले से याराना बहुत खराब चलता है यूक्रेन के साथ, और भारत रसिया का ही सम्मान करते हुए यूक्रेन में आज तक कभी नहीं गया था। पहली बार था कि जो मोदी जी यूक्रेन की द्विपक्षीय यात्रा करते हैं। तो यहां लिखते हैं, यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की के निमंत्रण पर ही प्रधानमंत्री मोदी जी ने 23 अगस्त 2024 को यूक्रेन की आधिकारिक यात्रा की थी और ये किसी भी भारतीय प्रधानमंत्री की पहली यूक्रेन यात्रा थी। यानी इससे पहले किसी भी प्रधानमंत्री ने यूक्रेन की यात्रा ही नहीं की थी, जबकि दोनों देशों के बीच में संबंध उन्नीस सौ बानवे से चल रहे थे। उन्नीस सौ बानवे का मतलब क्या हुआ कि जब 1990 से लेके 1901 में जब यूएसएसआर का विघटन हो रहा था, किसका? यूएसएसआर यानी कि सोवियत संघ का जब विघटन हुआ तो 10-15 देश यहां से अलग-अलग निकल गए और फिर उनके साथ हमारे डायरेक्ट वाणिज्यिक संबंध तो हो गए, व्यापार के तो हो गए, लेकिन राजनीतिक संबंधों को हमने बहुत महत्वपूर्ण नहीं माना। लेकिन इसीलिए हुआ कि 2024 में पहली यात्रा हुई किसी भी भारतीय प्रधानमंत्री की। अच्छा, एक चीज और ध्यान रखना कि यूक्रेन की जो यात्रा थी मोदी जी ने डायरेक्ट भारत से यूक्रेन में नहीं की थी, क्योंकि यूक्रेन में क्या है, अभी भी रूस के द्वारा किए गए जो, अ, आतंकी हमले हो गए या यूं कहें कि युद्ध वाली स्थिति कह दो, तो उस स्थिति में यूक्रेन में कहां से कौन सी फ्लाइट आ जाएगी या कौन सा बॉम्ब आ जाएगा, रॉकेट आ जाएगा, मिसाइल आ जाएगा, कोई पता नहीं है। इसीलिए सुरक्षा कारणों को ध्यान में रखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पहले पोलैंड जाते हैं और फिर पोलैंड की यात्रा करने के बाद वहां से यूक्रेन में बाया रोड आते हैं। कैसे आते हैं? बाय रोड आते हैं। तो पोलैंड के प्रधानमंत्री से भी वो मिलते हैं, ठीक है, डोनाल्ड टस्क जो वहां के प्रधानमंत्री हैं, फिर उसके बाद वहां से पूरी सिक्योरिटी के साथ वो यूक्रेन पहुंचते हैं बाया रोड।
ठीक, तो ये भी चीजें क्लियर रखना आप लोग। और आगे चलते हैं, अगर यूक्रेन में कुछ इंपॉर्टेंट है तो देखो ऑपरेशन गंगा पूछा जा चुका है, अब शायद ना भी पूछे, पुराना हो चुका है, लेकिन अब आपसे ऑपरेशन इंद्रावती पूछेगा। कौन सा पूछा जा सकता है? ऑपरेशन इंद्रावती, जो हैती में चल रहे गृह संघर्षों में या गृह युद्धों से भारतीयों को बचाने के लिए बाहर निकालने का प्रयास है। लेकिन यहाँ पे पढ़ लेते हैं कि यूक्रेन पर जो रूस के आक्रमण के पश्चात भारतीयों को बाहर निकालने के लिए, सुरक्षित निकालने के लिए ऑपरेशन गंगा का संचालन किया गया। साथ ही साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यूक्रेन की राजधानी क्या है? कीव। राजधानी को जरूर याद रखना जो जो देश में पढ़ा रहा हूं। तो यहाँ पे कीव में oasis of peace park, oasis of peace park में स्थित महात्मा गांधी जी की जो प्रतिमा थी उस पर उन्होंने माल्यार्पण किया, श्रद्धांजलि अर्पित की नरेंद्र मोदी जी ने। तो ओएसिस ऑफ पीस पार्क अभी चर्चा में रहा, ये कहाँ का है? तो कीव में है, यानी यूक्रेन का है। ऐसे प्रश्न बनते हैं, ठीक है। और यहाँ पे कुछ समझौते थे, लेकिन 2024 से 28 के लिए सांस्कृतिक सहयोग कार्यक्रम की भी घोषणा कर दी गई है कि यूक्रेन और भारत के बीच में हम कल्चरल जो है कि कॉपरेशन करेंगे, सांस्कृतिक सहयोग करेंगे। साथ ही साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यूक्रेन की सरकार को चार भीष्म क्यूब प्रदान किए। भीष्म क्यूब क्या होते हैं मैं आपको बता देता हूं आगे, फिर और इसकी जानकारी बताता हूं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, भीष्म का मतलब होता है कि एक तरीके से इमरजेंसी हॉस्पिटल, मतलब भारत हेल्थ इनिशिएटिव फॉर सहयोग हित मैत्री आरोग्य मैत्री परियोजना का एक अंग है, जो कि विश्व के पहले स्वदेशी पोर्टेबल अस्पताल की संज्ञा दी गई। इसको मैंने आपको पढ़ाया भी था, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में भी पढ़ाया था, मैं दोबारा पढ़ाऊंगा अभी जब फास्ट रिवीजन की हमारी सीरीज में आएंगे साइंस में। भीष्म जो आपका पोर्टेबल हॉस्पिटल है, इसका मतलब ये पैरासूट के माध्यम से काम करता है। आगरा में इसकी प्रैक्टिस भी हुई थी, पैरासूट को उतारने की सारी चीजों की इसकी ट्रेनिंग भी हो गई। इसमें क्या होता है कि जैसे अगर आ, कोई आर्मी का जवान है या कोई सेना का जवान है जो घायल हो गया, जिसको कोई हड्डी फ्रैक्चर हो गई या कोई खून निकल रहा है, ब्लड निकल रहा है, तो तुरंत उसको जो फर्स्ट एड की सुविधा चाहिए होती है वो सारा कुछ इस हॉस्पिटल में मिलेगा। ये पैरासूट होता है, बड़े-बड़े पैरासूट होते हैं, इसमें आपको जितनी भी प्राइमरी लेवल पे जो दवाइयाँ होती हैं, ड्रेसिंग पैटर्न होते हैं ड्रेसिंग करने के लिए, या फिर जगह ब्लड टेस्ट करने की जितनी भी लैब होती है, वो सारी सुविधाएं बेसिक रूप में मिल जाती हैं। और यूक्रेन पहला ऐसा देश है दुनिया का जिसको भारत ने भीष्म क्यूब दिए हैं। क्यों? क्योंकि यूक्रेन में लगातार संघर्ष हो रहा है, बाहर से युद्ध छेड़ा जा रहा है, यूक्रेन के सिपाही मर रहे हैं, यूक्रेन की संख्या बहुत कम है, तो ऐसे में उनको जो है कि ये भीष्म क्यूब दिए गए हैं। तो ध्यान रखना, यूक्रेन एकमात्र अभी तक देश है जिसको ये भीष्म क्यूब दिए गए हैं, अदरवाइज किसी को भी अभी तक नहीं दिए गए हैं। तो इंपॉर्टेंट चीजें कुछ होती हैं, उनको हमें याद करके चलना होता है। आगे देखते हैं भारत पोलैंड, यही मैंने आपको बताया था अभी कि 21 से 22 अगस्त 2024 के दौरान प्रधानमंत्री मोदी जी की पोलैंड की आधिकारिक यात्रा हुई और इस दौरान मोदी जी ने वर्सा, जो कि पोलैंड की राजधानी है, वर्सा में डोबरी महाराजा स्मारक पर श्रद्धांजलि अर्पित की और उसी दौरान कोल्हापुर स्मारक पर भी श्रद्धांजलि अर्पित की। तो ये दोनों ही भारतीय पर्सनैलिटी हैं और इनके जो स्मारक है वहां पे उस पे इन्होंने श्रद्धांजलि अर्पित की। साथ ही साथ अगर आप देखोगे तो इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जाम साहिब स्मारक युवा आदान प्रदान कार्यक्रम नामक एक पहल की भी घोषणा की। किसकी? जाम साहिब स्मारक युवा आदान प्रदान। और तो और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पोलैंड के प्रधानमंत्री डोनाल्ड टस्क के बीच में बैठक का आयोजन किया गया। तो पोलैंड के प्रधानमंत्री कौन हुए? Donald Tusk. और यहीं से जब वो यात्रा करने के बाद 21-22 अगस्त के बाद 23-24 अगस्त में यूक्रेन पहुंचते बाया रोड, ठीक है। अब यहाँ पे भारत और मलेशिया के संबंधों को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है ना कि मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ रिवीजन करा रहा हूँ, केवल रिवीजन करा रहा हूँ, जैसे बहुत सारे बच्चों का जो कनेक्टिविटी टूट गया था, पढ़ाई में रिदम टूट गया था, करंट अफेयर्स में बहुत सारी चीजें भूल गए थे, दोबारा कैसे कवर करें, तो उसके लिए एक बेहतर ऑप्शन मैंने तैयार कर दिया है कि आप इसके साथ रिवीजन कर सकते हो। अगर आप ये सोच रहे हो कि केवल पहली बार इस क्लास को देख रहे हो तो शायद मैं कह सकता हूँ नाइन्टी परसेंट, एटी परसेंट बच्चों को चीजें नहीं समझ में आएंगी। इसके लिए जरूरी है कि प्लेलिस्ट में जाओ, वहां पे मैराथन क्लासेस दी है, detail wise segment wise classes दी गई हैं, नेशनल अलग, इंटरनेशनल अलग, हर एक चीज की अलग है, उसको देख लो। उसके बाद आप अगर रिवीजन क्लास देखोगे तो नो डाउट बहुत मजा आएगा, बहुत चीजें रिवाइज हो जाएंगी। तो ये तरीका होता है। यहां पर देखते हैं कि 19 से 21 अगस्त 2024 को मलेशिया के प्रधानमंत्री दातो सेरी अनवर बिन इब्राहिम भारत की राजकीय यात्रा संपन्न की। देखो प्रधानमंत्री के कुछ ऐसे नाम होते हैं जो लंबे लंबे होते हैं, बड़े होते हैं, तो उसे याद ना हो पाए तो कोई बात नहीं, कोई एक ट्रिक बना लो, जैसे कि इब्राहिम की बात कर लो, दातो इब्राहिम कह लो, ठीक है। तो 19 से 21 अगस्त के दौरान ये मलेशिया के जो प्रधानमंत्री थे वो भारत की राजकीय यात्रा पे थे। तो इस दौरान कुछ खास हुआ क्या? बिल्कुल खास हुआ। एक बहुत बड़ी घोषणा कर दी गई थी भारत सरकार के द्वारा। भारत सरकार ने कहा कि हम मलेशिया को 2 लाख मीट्रिक टन गैर बासमती सफेद चावल की एक मुफ्त विशेष आवंटन की घोषणा करेंगे। अगर आप लोग नहीं जानते हो तो मैं आपको बता दूं, भारत में चावल कई रंग के उत्पादित होते हैं और हर रंग में एक अलग-अलग पोषक तत्व होता है। आपने ब्लैक कलर के भी चावल सुने होंगे, ठीक है, ब्राउन कलर के भी चावल सुने होंगे, व्हाइट कलर के भी चावल सुने होंगे, रेड कलर के चावल सुने होंगे, येलो कलर के चावल हैं। तो ये सब चावल हैं, हालांकि ये बहुत महंगे भी होते हैं, पौष्टिक होते हैं। तो इसीलिए स्पष्ट मोदी जी ने कहा, मतलब भारत सरकार ने, कि भाई हम आपको सफेद चावल देंगे लेकिन गैर बासमती चावल देंगे जो पोषक तत्वों से भी भरपूर होंगे। ऐसा नहीं कि केवल कोटा पूर्ति में देंगे, राशन वाले नहीं दे देंगे। तो 2 लाख मीट्रिक टन देने की बात हुई है। तो ये केवल मलेशिया के लिए यह योजना की गई है, तो ऐसे याद रखना है आपको। साथ ही साथ अगर आप देखोगे एक और इंपॉर्टेंट चीज कि मलेशिया विश्वविद्यालय, मलाया विश्वविद्यालय मलेशिया में भारतीय अध्ययन की तिरुवल्लुर पीठ की स्थापना की जाएगी। जबकि तिरुवल्लुर सांस्कृतिक केंद्र कहाँ खोला जा रहा है? सिंगापुर में खोला जा रहा है। लेकिन यहाँ पे तिरुवल्लुर पीठ की एक स्टडी पैटर्न के लिए एक ऑफिस खोला जाएगा, एक चेयर होगी, it means कि वहां पे उसका कोर्स चलाया जाएगा। और साथ ही साथ भारत मलेशिया के बीच में एक डिजिटल परिषद की भी स्थापना की जाएगी और भारत के द्वारा अपने यूपीआई को, जो हमारा भीम यूपीआई वगैरह चलता है भारत में, इसको मलेशिया के पेमेंट के साथ एकीकृत करने की भी घोषणा कर दी गई। इससे क्या होगा, जो भी भारतीय मलेशिया जाएगा घूमने या वहां पे रह सकता है तो वो डायरेक्टली अपने यूपीआई से मलेशिया में कोई भी पेमेंट कर सकता है, उसे बार-बार करेंसी एक्सचेंज कराने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो ये काफी अच्छा पैटर्न है। चलते हैं भारत और वियतनाम के स्टडी को देख लेते हैं। तो भैया 30 जुलाई से 1 अगस्त 2024 को वियतनाम के प्रधानमंत्री फाम मिन चिन्ह ने भारत की यात्रा की थी, यानी ये भी भारत ही आए थे। और इनके बीच में क्या सहयोग हुआ, तो एक सहयोग हुआ कि हमने इनको लाइन ऑफ क्रेडिट दिया, यानी एक उधार दिया है। कितना, रक्षा खरीद के लिए, यानी कि डिफेंस की खरीदने के लिए भारत सरकार के द्वारा वियतनाम सरकार को प्रदान की गई 300 मिलियन डॉलर की, कितने दोस्तों, 300 मिलियन डॉलर की क्या दी गई, ऋण की सहायता दी गई, जिसको हम लोग लाइन ऑफ क्रेडिट के नाम से जानते हैं, और इस पे एक समझौता किया गया। अर्थात भारत सरकार ने क्या कहा कि वियतनाम अगर हमसे रक्षा खरीद समझौते करता है, कोई हमारे जो है कि डिफेंस के जो गैजेट हैं, टूल्स हैं, अगर उसको खरीदता है तो हम वियतनाम को 300 मिलियन डॉलर का लाइन ऑफ क्रेडिट यानी एक लोन दे सकते हैं, ऋण दे सकते हैं हमारे ही प्रोडक्ट खरीदने के लिए। तो दिया गया है ये वियतनाम को, ठीक है। भारत और ऑस्ट्रिया कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं था दोस्तों, इसलिए मैंने इसको छोड़ दिया है। आप चाहे तो इसको पढ़ सकते हैं, लेकिन मेरे नजर से कोई इंपॉर्टेंट नहीं था। हाँ, ग्रीस इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने इस पे ऑलरेडी मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा दिया है। क्यों? क्योंकि अगर मैं आपसे पूछूं, अगर आपके घर में कोई मेहमान आता है तो आप अपने घर के मेहमान को, वो लेवल होता है कि भाई वो मेहमान किस स्तर का है। अगर वो मेहमान हमारा पड़ोसी है या बस कुछ काम चलाऊ मेहमान है तो हम उसे गेस्ट रूम में बैठाते हैं, चाय पानी देते हैं, उसके बाद उसको विदा कर देते हैं। अगर वो मेहमान हमारा कोई खास दोस्त है, बचपन का यार है या हमारे कोई रिलेशन में है, तो हम उसे उसको पूरे घर का टूर कराते हैं, या इवन कि अपने किचन में भी उसको एंट्री दे देते हैं, जबकि किचन बहुत पाक माना जाता है, बहुत साफ सुथरा होना चाहिए, भोजन करने की व्यवस्था होती है, अन्नपूर्णा जी का वास होता है वहां पे, फिर भी हम उसे किचन तक में लेके जाते हैं, अपने पर्सनल बेडरूम में लेके जाते हैं। इसका मतलब है कि हमारे उससे संबंध बहुत अच्छे हैं। ठीक इस बार ग्रीस के साथ भी हुआ, क्योंकि भारत का जो रायसीना डायलॉग होता है, जो कि जियो पॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमी को डिसाइड करता है कि भारत की भू राजनीतिक स्थिति कैसी होगी, भू आर्थिक स्थिति कैसी होगी, जो कि एक कॉन्फिडेंशियल फॉरेन पॉलिसी होती है, लेकिन फिर भी हम कुछ देशों को जो है कि इससे अवगत कराते हैं, इसलिए क्योंकि आप हमारे खास मित्र हैं, इसीलिए हम आपको अवगत करा रहे हैं। तो भारत और ग्रीस में भी कुछ इसी तरीके की मित्रता है, दिखा देते हैं अभी हम। अब जो इंटरनेशनल रिलेशन के स्टूडेंट होंगे, पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट होंगे, पीएसआईआर ऑप्शनल होंगे, उनको इस बातों से एग्री होने में कोई डाउट नहीं होगा कि हाँ सर आप जो बता रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। यहाँ पे देखेंगे भारत और ग्रीस में तो 21 और 22 फरवरी 2024 को ग्रीस के प्रधानमंत्री किरियाकोस मित्सोटिक मतलब मित्सोटाकिस ने भारत की यात्रा की। किसकी यात्रा की है? भारतीय यात्रा की है।
तो इन्होंने भारत की यात्रा की और भारत में जो हमारा नाइन्थ रायसीना डायलॉग हुआ है 2024 में, ये इसमें मुख्य अतिथि और मुख्य वक्ता यानी कि की नोट स्पीकर के रूप में भी इनको शामिल किया गया। और जो कि इससे पहले जब हमने 2023 का किया था तो इटली की जो है कि प्रधानमंत्री यहाँ पे शामिल हुई थी इसी मीटिंग में। और रायसीना जो डायलॉग होता है ना, वो हमारा जियो पॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमी को ध्यान में रख के किया जाता है कि भारत की अगली रणनीति क्या होगी। तो भाई जब हम अपनी रणनीति को किसी के साथ साझा कर रहे हैं, इसका मतलब उस पर हम भरोसा कर रहे हैं कि वो हमारी रणनीतियों को गुप्त रखेगा या कॉन्फिडेंशियल रखेगा, ठीक है। और हम ऐसे ही व्यक्तियों को बुला सकते हैं जिस पे हम ट्रस्ट कर सकते हैं। तो इस बार की जो थीम है वो है चतुरंग। चतुरंग का मतलब होता है कि चारों तरफ हमें क्या-क्या समस्याएं झेलनी है। तो हमें संघर्ष देखने को मिलेगा, प्रतियोगिता हमें देखने को मिलेगी अन्य देशों के साथ, फिर हमें अन्य देशों के साथ सहयोग भी करना पड़ेगा और निर्माण की स्थिति को भी लाना पड़ेगा। तो इसे ही कहा जाता है चतुरंग। तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना। साथ ही साथ भले याद ना रहे लेकिन आपको याद रखना पड़ेगा कि अगस्त 2023 में ही प्रधानमंत्री, तो यहां पर आपको देखना है कि अगस्त 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को the grand cross of the order of honour से सम्मानित किया गया और ग्रीस से ये सम्मानित होने वाले पहले प्रधानमंत्री कि जिनको ग्रीस का यह सम्मान दिया गया। आगे देखते हैं यहाँ पे भारत और यूएई का संबंध। भारत और यूएई का संबंध तो 13 से 14 फरवरी 2024 को प्रधानमंत्री मोदी जी यूएई की यात्रा पर थे और ये उनकी लगातार देखा जाए तो सातवीं यात्रा हो गई, यानी कि बहुत ज्यादा उन्होंने यूएई की यात्रा की। और आपको भी पता है कि दुनिया की जितनी भी बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं वो यूएई में ही है। तो अगर यूएई से आपको इन्वेस्टर मंगाने हैं तो बार-बार आपको उसकी यात्रा करनी पड़ेगी। और वहां और आपको एक और जानकारी दे दूं कि प्रधानमंत्री मोदी जी किसके आमंत्रण पे गए थे? यूएई के ही आमंत्रण पे, क्योंकि शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहान, शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहान ने 9 से 10 जनवरी 2024 को भारत की यात्रा की थी और गांधीनगर गुजरात में वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक शिखर सम्मेलन 2024 में इन्होंने मुख्य अतिथि के रूप में अपनी भूमिका निभाई थी। तो आए थे यहाँ पर, फिर इसके बाद इन्होंने आमंत्रित कर दिया था कि मोदी जी को कि आप भी आइएगा हमारे यहाँ। और इस दौरान जो इनके बीच द्विपक्षीय जो समझौते हुए हैं उसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट है कि सेपा हो जाना, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट, ठीक है, व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौता जिसे हम सेपा कहते हैं, इस पर भी हस्ताक्षर किए गए। और आईएमईसी अर्थात कि भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारे पर भी हस्ताक्षर किए गए। तो ये दोनों ही महत्वपूर्ण है जिसपे भारत और यूएई के बीच में समझौते किए गए। आगे अगर आप देखोगे तो हमारे भारत में एक राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिषद तैयार किया जा रहा है लोथल में, ठीक है, लोथल में जो कि एक हड़प्पा सभ्यता का स्थल है, तो इसके विकास पर भी समझौता किया गया। और इंडिया के यूपीआई, यूएई के एएएनआई पर आपसी समझौता किया गया। इंडिया के यूपीआई और यूएई के एएएनआई पर भी आपसी समझौते हुए। इंडिया का रुपे कार्ड और यूएई का जयवान कार्ड पर समझौते किए गए। इंडिया का रुपे कार्ड और यूएई का जयवान कार्ड पर समझौते हुए। साथ ही साथ अहलान मोदी जो कार्यक्रम हो रहा था उसमें सीबीएसई का क्षेत्रीय कार्यालय दुबई में ओपन करने की घोषणा की गई थी। क्षेत्रीय कार्यालय कहां पे ओपन करने की घोषणा की गई? दुबई में ओपन करने की घोषणा की गई है।
आगे पढ़ते हैं, बैप्स की बात कर लेते हैं इसी में। तो यहाँ पर ये अबू धाबी में खुलने वाला ये पहला हिंदू मंदिर है जो कि भगवान स्वामी नारायण जी को समर्पित है। किसको? भगवान स्वामी नारायण जी को समर्पित है और मोदी जी ने ही इस मंदिर का उद्घाटन भी किया था। ध्यान देना, नोट वाली पॉइंट में कुछ आपको बता देता हूं कि कुछ ऐसे संस्थान हैं जो भारत के महत्वपूर्ण संस्थान जिनकी विदेशों में शाखा खोली जा रही है। तो आईआईटी मद्रास आपका ये पहला भारतीय संस्थान है जिसकी विदेशी शाखा ओपन की गई। कहाँ पे? जंजीबार, तंजानिया में। तंजानिया कहाँ का देश है? अफ्रीका कॉन्टिनेंट का है। फिर आईआईटी दिल्ली जो कि दूसरा भारतीय संस्थान है जिसकी विदेशी शाखा खोली जा रही है, अबू धाबी यूएई में खोली जा रही है। लेकिन भारत में भी एक ऐसी विदेशी यूनिवर्सिटी है जिसकी एक शाखा ओपन की गई जो गांधीनगर में की गई थी, और ये प्रश्न आपके 2023 के प्रीलिम्स में पूछ लिया गया है, जो डिकिन विश्वविद्यालय है ऑस्ट्रेलिया का, इसकी एक विदेशी शाखा भारत में खोली जा रही है। ठीक है, तो ये तीनों फैक्ट याद रखने। फिर आते हैं हम भारत और फ्रांस, ये भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक हमारा रहेगा। क्या रहेगा इस महत्वपूर्ण टॉपिक में कि 25 से 26 जनवरी 2024 को फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों भारत यात्रा पर थे और आपको पता होना चाहिए कि 26 जनवरी को प्रत्येक वर्ष हम एक गेस्ट को आमंत्रित करते हैं, जिसमें 25-26 जनवरी को फ्रांस के राष्ट्रपति थे इमैनुअल मैक्रों और ये 75वें गणतंत्र दिवस जो हमारा 2024 में सेलिब्रेट किया गया है उसके ये मुख्य अतिथि थे। और ऐसा छठी बार हो रहा है कि हमने फ्रांस के राष्ट्रपतियों को सबसे अधिक, पूरी दुनिया में सबसे अधिक हमने इन्हीं को ही आमंत्रित किया है। इससे पहले 2016 में फ्रांसवा ओलांदा आए थे हमारे यहाँ, ठीक है। और इनके बीच क्या-क्या सहयोग हुए, तो भाई 2026 को भारत और फ्रांस ने मिलकर ईयर ऑफ इनोवेशन के रूप में लॉन्च किया है भारत फ्रांस नवप्रवर्तन, यानी कि भारत और फ्रांस जो है कि लगातार नए नए नवाचार करेंगे। 2026 को इसके लिए कहा गया है। और यूपीआई भी लॉन्च किया गया है वहां पे, ध्यान देना, जब मोदी जी वहां गए थे तो एफिल टावर से वहां पे यूपीआई लॉन्च किया और इस तरीके का ये पहला यूरोपीय देश है जहां पे भारत का यूपीआई भी लॉन्च किया गया है। साथ ही साथ दोनों देशों ने कुछ घोषणा भी की थी कि हम अपने वाणिज्य दूतावास खोलेंगे। तो भारत का जो महावाणिज्य दूतावास है ये मार्सिले कह सकते हो, मॉर्से कह सकते हो, यहाँ पे खोला जाएगा। ठीक उसी प्रकार से फ्रांस का भी ब्यूरो डी फ्रांस ये ओपन किया जाएगा हैदराबाद में। कहाँ पे? हैदराबाद में। और तो और भारतीयों को पीजी डिग्री यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर डिग्री जिसे हम एमफिल कह सकते हैं, पीएचडी कह सकते हैं, इसके अध्ययन के लिए 5 वर्षों का शेंजन वीजा भी दिया जाएगा। ये जो शेंजन वीजा है ये यूरोपीय यूनियन का एक कोड होता है, मतलब यूरोपीय यूनियन के अंतर्गत जो भी देश होते हैं आपस में शेंजन वीजा एक तैयार करते हैं कि भाई इसमें कोई भी देश के नागरिक आ सकते हैं, लेकिन इसकी शर्तें बहुत कठिन होती हैं। फिर भी यहाँ पे भारत को बहुत फ्लेक्सिबिलिटी के साथ 5 वर्ष का अध्ययन करने के लिए शेंजन वीजा दिया गया है फ्रांस के द्वारा। क्लियर है। और ओमान कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं था, ओमान का टॉपिक मैंने छोड़ दिया है, आप पढ़ सकते हो। वैश्विक नवाचार सूचकांक, इसमें अगर हम बात करें तो भैया ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2007 से शुरू हो रहा है, प्रति वर्ष ये वीपो के द्वारा प्रकाशित होता है। वीपो मतलब हो गया वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, विश्व बौद्धिक संपदा सूचकांक या विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के द्वारा इसको प्रकाशित किया जाता है। लेकिन इसको तैयार करने में दो महत्वपूर्ण संस्थाओं का योगदान होता है। एक तो सीआईआई जो कि हमारे भारत का the confederation of Indian industry, जो भारतीय उद्योग परिसंघ जिसे हम कहते हैं, और दूसरा सीएनआई जो कि ब्राजीलियन है, नेशनल कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडस्ट्रीज। तो इसको तैयार करने में भारत का भी योगदान होता है, इसलिए ये और भी महत्वपूर्ण हो जाता है कि भाई आपको भारत की जानकारी भी होनी चाहिए। तो वीपो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स को जारी करता है, लेकिन इसमें भारतीय उद्योग परिसंघ जिसको हम सीआईआई कहते हैं और सीएनएन ब्राजीलियन, इन दोनों का योगदान होता है। आगे बात करते हैं यहाँ पे थीम की। तो थीम इसकी क्या थी? सामाजिक उद्यमिता के वादे को उजागर करना, सामाजिक उद्यमिता के वादे को उजागर करना। और इसमें कुल 133 अर्थव्यवस्थाओं को शामिल किया गया है, जिसमें चौदहवें वर्ष भी क्या हुआ, स्विट्जरलैंड शीर्ष स्थान प्राप्त करती है। मतलब ये विश्व की सबसे ज्यादा नवाचारी अर्थव्यवस्था, सबसे ज्यादा इनोवेशन यहीं पे होते हैं, नए नए क्रिएटिव आइडियाज यहीं पर आते हैं। और भारत की अगर रैंकिंग देखें तो 2024 में उनतालीसवां स्थान मिला है भारत को, जबकि 2023 में 40वां था। अर्थात कि लास्ट ईयर इसको 40 रैंक मिली थी, इस बार 39 मिली है, एक अंक का सुधार देखने को मिला है। और भारत की अगर हम स्थानीय लोकेशन की बात करें कि मध्य और दक्षिण एशिया में, तो भारत सर्वश्रेष्ठ नवाचारी अर्थव्यवस्था के रूप में जानी जाती है। दक्षिण एशिया वर्ड यूज कर रहा हूं, दक्षिण पूर्वी एशिया नहीं, क्योंकि दक्षिण पूर्वी एशिया में तो सिंगापुर, हांगकांग जैसे हमसे भी ज्यादा इनोवेटिव आइडियाज वाले लोग हैं। आगे चलते हैं, वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग की बात करते हैं, यानी कि विश्व प्रतिभा रैंकिंग की बात करते हैं। तो यहाँ पे देखोगे institute for management development IMD के द्वारा ये प्रकाशित होती है। कुल 67 अर्थव्यवस्थाओं को इस बार इन्होंने कलेक्ट किया है, जिसमें अगर आप देखोगे कि रैंक वन की बात करें तो स्विट्जरलैंड आता है रैंक वन पे, रैंक टू पे आपका सिंगापुर आता है। इंडिया की रैंकिंग देखते हैं तो 58 रैंकिंग देखने को मिली है इंडिया की, जबकि इससे बेहतर प्रदर्शन हमारा 2023 में था 56, यानी दो रैंकों की गिरावट देखने को मिली, अर्थात हमारे यहाँ प्रतिभा का पलायन हो रहा है कहीं ना कहीं। अब देखते हैं विश्व की 10 सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था। तो भैया ये जो लिस्ट है ये 2000 सितंबर 2024 में फोर्ब्स पत्रिका के द्वारा जारी की गई थी और जीडीपी के आधार पर इन्होंने बताया कि दुनिया के टॉप मोस्ट फाइव कंट्रीज कौन सी है अर्थव्यवस्था को लेके। सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था यूएसए की है जो कि 28.78 ट्रिलियन डॉलर की है। दूसरे नंबर पे चाइना है, तीसरे पे जर्मनी, फोर्थ पे जापान और फाइव नंबर पे हमारा इंडिया है, यानी कि यूके को हम ऑलरेडी पीछे कर चुके हैं। अब हमारा अगला जो नंबर है, धीरे-धीरे हम कोशिश कर रहे हैं कि जापान को भी पीछे धकेलते हुए थर्ड नंबर पे आ जाए। अभी हमारी जो इकोनॉमी है वो 3.94 ट्रिलियन डॉलर की है। तो ये आंकड़ा याद रखना जरूरी नहीं है, लेकिन क्रम याद रखना जरूरी है कि दुनिया में कौन-कौन से देश क्रम वाइज हमसे ऊपर हैं। ठीक है, आगे देखते थे वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स, यानी कि बहुत ही उदार देश, बहुत दानशील देश की बात की जाए तो ये चैरिटी, भाई गिविंग का मतलब ये होता है दान देना इन सब चीजों को, तो चैरिटी से समझ सकते हो। चैरिटी एड फाउंडेशन द्वारा यह रिपोर्ट जारी की गई है और इसमें इंडोनेशिया को विश्व का सर्वाधिक उदार देश कहा गया है। इंडोनेशिया को क्या कहा गया? विश्व का सर्वाधिक उदार देश कहा गया है। और जिसमें इंडिया की जो रैंक है वो क्या है रैंक? इंडिया की रैंक 26 है। ठीक है, ये ध्यान रखना। आगे बात करते हैं विश्व की 10 सबसे बड़ी कोयले की खदानें जहां पे प्रोडक्शन सबसे अधिक हुआ है। हालांकि बात करते हैं, ये जो रिपोर्ट है वर्ल्ड एटलस डॉट कॉम के द्वारा दी गई, ये कोई बड़ी चीज नहीं है, लेकिन यहाँ देखना है कि कोयला खदानों की लिस्ट है और उत्पादन की मात्रा के आधार पर कि किसने सबसे अधिक उत्पादन किया है। तो पूरे विश्व में आप देखोगे यूएसए और भारत का ही जो है कि डंका बजा है। कैसे? यहां देखोगे कि नंबर वन रैंक पे आती है जिसने पूरी दुनिया में सबसे अधिक कोयले का उत्पादन किया, तो वो है ब्लैक थंडर माइन, यूएसए की है दोस्तों black thunder mine. Second number पे आपकी आती है गेवरा ओपन कास्ट खदान, जो कि हमारे छत्तीसगढ़ में भारत के अंतर्गत आती है, ठीक। थर्ड नंबर पे आती है आपकी नॉर्थ एंटलोप रोसेल, ये भी यूएसए की खदान है। फोर्थ नंबर पे फिर से भारत का नंबर आता है कुसमुंडा ओपन कास्ट खदान, इंडिया की है। और फाइव नंबर पे आती है नॉर्थ सांसी माइन, जो कि चाइना की है। तो ये टॉप फाइव में आप देखोगे फर्स्ट और थर्ड रैंक अमेरिका की है, सेकंड और फोर्थ रैंक इंडिया की है। तो जरा जो इंडिया में जो टॉप में रैंक है वो कौन कौन सी खदानें हैं, तो गेवरा ओपन कॉस्ट खदान इसको बोलते हैं, गेवरा ओसी माइन, जो कि कोरबा छत्तीसगढ़ में स्थित है और ये कोयले के लिए फेमस है। कुसमुंडा ओपन कास्ट खदान, जो कि यह भी कोरबा छत्तीसगढ़ में स्थित है और यह भी कोयले के उत्पादन से संबंधित है। गेवरा ओपन कॉस्ट खदान ने 2023-24 में लगभग 59 मिलियन टन कोयले का उत्पादन करते हुए भारत की सबसे बड़ी कोयला खदान बन चुकी है। तो हर बार देखते हो, हर बार आपने देखा है कि एग्जाम में कोयला खदान से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये चर्चा में रहने वाले प्रश्न है कि भाई गेवरा ओपन कॉस्ट कहाँ की है या कुसमुंडा ओपन कॉस्ट कहाँ की है, तो इंडिया के अंतर्गत किस राज्य की और कहाँ पे स्थित है, तो कोरबा छत्तीसगढ़ में स्थित है। तो इस तरीके से आपको ऐसे याद रखना है। अब बात करेंगे हम लोग भारत का 43वां धरोहर। यहां देखेंगे भारत का तैंतालीसवां जो विश्व धरोहर है, देखिए यूनेस्को की जो विश्व धरोहर समिति थी उसका छियालीसवां सत्र कहां आयोजित किया गया, 21 से 31 जुलाई 2024 को। भाई कहां आयोजित किया गया? यूनेस्को की जो विश्व धरोहर समिति थी, छियालीसवां समिट जो समिट था वो 21 से 31 जुलाई 2024 को था और ये भारत मंडपम में आयोजित की गई थी। और ऐसा पहली बार था कि भारत में यूनेस्को की कोई समिट आयोजित की गई हो, ये पहली बार हो रहा था। अगर आप देखोगे इस समिट का आयोजन का उद्घाटन किसने किया, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने छियालीसवें सत्र का उद्घाटन किया। साथ ही साथ प्रधानमंत्री जी ने अपने भाषण में यूनेस्को विश्व धरोहर केंद्र को एक मिलियन डॉलर के अनुदान देने की बात की है। क्या देने की बात की? अनुदान। और इस दौरान भारत के अंतर्गत यूनेस्को की जो महानिदेशक हैं आड्रे एजोले, ये भी यहाँ पे शामिल थी। आड्रे एजोले भी यूनेस्को की महानिदेशक भी इसमें शामिल थी। तो देखते हैं भारत में 43 नंबर पे कौन सा धरोहर आया है। तो इंडिया में तो इंडिया में असम स्थित मोइदम्स जो है अहोम राजवंश का एक टीला है, इसको शामिल किया गया मोइदम्स के नाम से, या फिर किसी भी नाम से पूछा जा सकता है, क्योंकि ये जो मोइदम्स है ये असम के चराईदेव जिले में स्थित है। कौन से जिले में स्थित है? चराईदेव जिले में। और ये आत्मा के लिए घर माना जाता है। कहने का मतलब क्या है, क्योंकि असम का जो अहोम राजवंश के लोग थे जो प्रजा थी वो वहां के राजा को पवित्र मानती थी और जब ये माना था कि राजा की जब मृत्यु हो जाती थी तो उसको दफनाने के साथ साथ उसके जो घर था बहुत ही आलीशान बनाया जाता था और ऐसा माना जाता था कि राजा की जो शव है यानी कि जो राजा पवित्र माना गया है तो इसके मरने पे इसकी आत्मा को भी उसी तरीके से शाही राजवंश की तरह उसको सम्मान दिया जाएगा, यानी एक पवित्र आत्मा के रूप में, इसीलिए ये व्यवस्था की जाती थी। और मोइदम्स कुछ और नहीं था, बस आत्मा के लिए घर या एक टीला कह सकते हो। इसको सांस्कृतिक दर्जे श्रेणी में असम का जो कि पहला सांस्कृतिक स्थल होगा, क्योंकि इससे पहले ही 1985 में दो प्राकृतिक स्थल जो असम में है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान और मानस वन्यजीव अभ्यारण्य, इन दोनों को ऑलरेडी यूनेस्को में शामिल किया जा चुका है, लेकिन सांस्कृतिक रूप में यह पहला है। क्लियर है यहां तक? आगे देख लेते हैं इसको। अगर हम बात करें लोगों की, जो इस पे लोगो बना हुआ था, तो लोगों पर हम्पी स्थित विजय विट्ठल मंदिर के सामने का स्थित जो पत्थर के रथ हैं इनको प्रदर्शित किया गया है। और जो इसकी टैगलाइन है सह नौ यश, यानी हमारा गौरव बढ़े, और ये तैत्तिरीयोपनिषद से लिया गया। किससे लिया गया? तैत्तिरीयोपनिषद से लिया गया है। आगे बात करते हैं इसमें रैंकिंग की, विश्व में धरोहर स्थल सबसे अधिक किसके पास है? देखो नंबर वन इटली के पास है साठ लगभग, नंबर दो पे आता है चीन के पास लगभग 59 होते हैं, भारत रैंक सिक्स पे आता है यानी भारत के पास लगभग 43 अब कंप्लीट हो चुके हैं। भारत में विश्व धरोहर स्थल की अगर हम बात करें तो देखिए हमारे पास टोटल हो चुके हैं तैंतालीस, लेकिन इस तैंतालीस में सांस्कृतिक लेवल पे 35 हैं, प्राकृतिक स्थल पे सात हैं, पैंतीस सात हो गया आपका बयालीस, और एक मिश्रित आता है हमारा जो कि 2016 में हमने कंचनजंगा को इस लिस्ट में शामिल किया था। तो इस तरीके से आप देखोगे टोटल तीन हो जाते हैं। सर्वप्रथम 1983 में चार धरोहरों को दर्जा दिया गया था, पहली बार था कि भारत में 1983 में दिया गया था। आगरा का किला और आगरा का ताजमहल जो कि यूपी से संबंधित है, और अजंता की गुफा और एलोरा की गुफा जो कि महाराष्ट्र से संबंधित है। इन चारों को विश्व धरोहर के स्थल के रूप में पहली बार भारत में शामिल किया गया था 1983 में। अच्छा, 43 तो हो गया, 42 और 41 कौन से हैं? तो देखिए 42 पे था होयसलेश्वर मंदिर समूह जो कि कर्नाटक में हलेबिड मंदिर समूह था, या फिर चेन्नाकेशव मंदिर कह सकते हो। और 41 नंबर पे आपका शांति निकेतन विश्वविद्यालय जो कि पश्चिम बंगाल में, और ये दोनों ही 2023 में शामिल किए गए थे। एकमात्र हड़प्पा सभ्यता का भी स्थल आता है धौलीवीरा या धौलावीरा कह सकते हो, जो कि यूनेस्को की साइट में शामिल है। और इसी दौरान भारत सरकार के द्वारा यानी संस्कृति मंत्रालय की एक पहल लॉन्च की गई थी, परी परियोजना। परी मतलब पब्लिक आर्ट ऑफ इंडिया, यानी कहने का मतलब था इसको भी छियालीसवें सत्र में इस पहल का प्रारंभ किया गया, पब्लिक आर्ट ऑफ इंडिया। आधुनिक तकनीकों और विषयों को शामिल करते हुए हजारों वर्षों की कलात्मक धरोहर से प्रेरणा लेने वाली लोक कला अर्थात पब्लिक आर्ट को सामने लाना था। फिर आगे बात करते हैं यहाँ पे भारत और रूस के संबंध की। फिर से यहाँ पे कुछ फॉरेन रिलेशनशिप।
जिसमें आप देखोगे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 8 से 9 जुलाई 2024 को मास्को यानी रूस की यात्रा की। कहाँ की यात्रा की? मॉस्को रूस की यात्रा की। और ये द्विपक्षीय यात्रा थी क्योंकि 22वां जो भारत और रूस का वार्षिक शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया था इस दौरान, तो ये इनकी द्विपक्षीय यात्रा भी कही जाएगी। और इसमें भारत सरकार और रूस की सरकार के बीच यह समझौता किया गया कि हम 2030 तक 100 बिलियन डॉलर के द्विपक्षीय व्यापार के लक्ष्य को निर्धारित करने की सहमति व्यक्त की गई। अभी तक भारत और रसिया के बीच में 100 बिलियन डॉलर का भी व्यापार नहीं हो पा रहा है कि जितना भी आयात और निर्यात किया जा रहा है दोनों देशों के बीच में, अगर हम इसको टोटल कलेक्टिव करके जोड़ें तो अभी 100 बिलियन का आंकड़ा भी पार नहीं है। जबकि चाइना से हमारे 118 डॉलर के आसपास हो रहा है, अमेरिका से भी 118 डॉलर के आसपास हमारा बिजनेस हो रहा है, लेकिन रूस के साथ अभी 100 बिलियन डॉलर भी नहीं हुआ है। साथ ही साथ भारत और रूस ने, भारत और रूस ने ईरान के साथ समझौता करके अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारा पहल प्रारंभ की है। यानी उत्तर दक्षिण का मतलब हो गया कि रूस से निकलते हुए कजाकिस्तान जो मध्य एशिया वाले देश है, फिर ईरान होते हुए भारत में एंट्री की जा सके, तो ये उत्तर से दक्षिण परिवहन गलियारा भी निर्मित किया जाएगा भारत, रूस और ईरान के नेतृत्व में। साथ ही साथ व्लादिमीर पुतिन जो कि वहां के राष्ट्रपति हैं, इन्होंने प्रधानमंत्री मोदी जी को रूस के सर्वोच्च राजकीय पुरस्कार the Order of Saint Andrew the Apostle से सम्मानित किया है और ये पुरस्कार पाने वाले मोदी जी पहले भारतीय प्रधानमंत्री हैं। भले ही रूस के साथ भारत की मित्रता 1970 से बहुत प्रगाढ़ रूप से चल रही, बहुत सदाबहारी मित्र के रूप में चल रही है, लेकिन आज तक रूस के द्वारा इस तरीके का इनाम या सम्मान नहीं दिया गया था। लेकिन भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी में वो क्षमता है कि अपने कर्तव्यों के माध्यम से और अपने दृढ़ निश्चय के माध्यम से बड़े-बड़े नेताओं को झुका देते हैं। तो देख लीजिए इस बार जो है कि रशिया ने अपना सर्वोच्च सम्मान दिया, जो कि पहली बार ऐसा है। आगे चलते हैं, यहाँ पे हम और नेक्स्ट टॉपिक पे बात करेंगे। अच्छा, दो चीज और ध्यान रखना कि इसी दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने रूस में दो नए भारतीय वाणिज्य दूतावासों को ओपन करने की बात की। एक तो कजान में ओपन किया जाएगा, कजान के साथ दूसरा है योको येकातेरिनबर्ग, येकातेरिनबर्ग, ये दो शहर हैं जहां पे भारत ने अपने नए भारत भारतीय वाणिज्य दूतावास को स्थापित करने की घोषणा की है। अब यहां देख लेते हैं मोनाको और वेनेजुएला, जो कि एफएटीएफ से संबंधित मामला है। क्या मामला भैया एफएटीएफ से? देखिए, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की स्थापना 1989 में पेरिस में की गई थी और ये स्थापना जी सेवन की समिट के दौरान की गई थी, यानी जी सेवन देशों ने किया था। और इसका उद्देश्य है कि वैश्विक स्तर पे जो धन शोधन यानी कि मनी लॉन्ड्रिंग होती है और आतंकी गतिविधियों के लिए जो वित्त पोषण होता है यानी फंडिंग होता है, इस पे नजर रखना होता है कि विश्व में कौन से देश या ऑर्गेनाइजेशन ऐसे हैं जो आतंकवादियों को फंडिंग कर रहे हैं या फिर मनी लॉन्ड्रिंग के काम कर रहे हैं, तो इस पे इनकी नजर रहती है। हालांकि वर्तमान में इसके 40 सदस्य हो चुके हैं एफएटीएफ के, जिसमें क्षेत्रीय संगठन भी शामिल है दो। कौन कौन से? एक तो यूरोपीय यूनियन कह सकते हो या यूरोपीय आयोग कह दीजिए, दूसरा खाड़ी सहयोग परिषद भी इसमें शामिल है। अच्छा, 24 फरवरी 2024 को एफएटीएफ ने रूस की सदस्यता को निलंबित कर दिया था क्योंकि यूक्रेन पे वॉर करने वगैरह की वजह से बहुत सारे अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से रूस को बाहर किया जा रहा है। ठीक है, भारत इसका कब सदस्य हुआ? तो 25 जून 2010 को भारत एफएटीएफ का चौंतीसवां मेंबर के रूप में शामिल हो गया, 34 मेंबर के रूप में। वर्तमान में आप देखोगे कि मोनाको और वेनेजुला को एफएटीएफ की ग्रे सूची में शामिल किया गया, जो ब्लैक लिस्ट से थोड़ी बेहतर होती है, लेकिन उस पर डाउट हो जाता है, बहुत सारी नजरें बढ़ जाती हैं, उसकी जांच बढ़ जाती है कि भाई आप कुछ ऐसा कर रहे हो क्या। तो मोनाको और वेनेजुला वर्तमान में अब उसके अध्यक्ष याद रखना टी राजा कुमार हट चुके हैं। मैक्सिको की एलिसा डी मद्राजो, क्या नाम है, ये मैक्सिको की हैं, ठीक है, एक लेडीज हैं और ये जो है कि अब इसकी अध्यक्ष बन चुकी हैं एलिसा डी मद्राजो। तो टी राजा कुमार का नाम अब हटा देना। साथ ही साथ अगर आप देखोगे कि एफएटीएफ की जो ब्लैक लिस्ट है अभी भी उसमें उत्तरी कोरिया शामिल है, ईरान शामिल है और म्यांमार शामिल है। तो ये तीन देश इसमें अभी भी शामिल है। अब बात करते हैं ग्लोबल लिवेबिलिटी सूचकांक। तो इसमें यह है कि भाई सर्वश्रेष्ठ रहने योग्य शहर कौन सा है, तो दो लाइन याद रखनी है आपको कि दुनिया का जो सर्वश्रेष्ठ रहने योग्य शहर है वो तो है भैया वियना। वियना कहाँ की राजधानी है? तो ये ऑस्ट्रिया की राजधानी है, ठीक है, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना हो गई। और सबसे कम रहने योग्य शहर दमिश्क, जो कि सीरिया की राजधानी, वहां पे हर आधे घंटे में बम ब्लास्ट होता है, वहां तो एकदम कहानी बन गई बम ब्लास्ट के साथ खेलना कूदना। तो ये दो शहर याद रखना। बाकी ऊर्जा संक्रमण सूचकांक की बात करें ट्रांजिशन की, जिसमें 120 देशों का अध्ययन किया गया। कितना? 120 देशों का अध्ययन किया गया है। और ये रिपोर्ट जो है इंपॉर्टेंट ये है कि कौन सा ऑर्गेनाइजेशन ऐसा है जो इसकी रिपोर्ट को पब्लिश करता है। तो 19 जून 2024 को वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम या विश्व आर्थिक मंच के द्वारा ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2024 की रिपोर्ट जारी की गई है, जिस रिपोर्ट का जो नाम था fostering effective energy transition, fostering effective energy transition 2024 नाम से यह रिपोर्ट जारी की गई। कौन जारी कर रहा है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जारी कर रहा है। इसमें पहली जो रैंक मिली है वो स्वीडन को मिली है, पहली रैंक स्वीडन को मिली है। भारत इस बार तिरसठवीं रैंक पर है और चौथा सबसे बड़ा नवीकरणीय ऊर्जा बाजार भी बन गया। भारत को यह कहा गया कि भारत दुनिया का चौथा सबसे बड़ा नवीकरणीय ऊर्जा बाजार है, यानी बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियां यहाँ पे इन्वेस्ट करके प्रॉफिट कमा सकती हैं। अच्छा, इसी को ध्यान में रखते हुए कॉप 26 के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, जो भारत ने ग्लासगो 2021 में कुछ अपने पंचामृत रणनीति के तहत कुछ टारगेट डिसाइड किए। इन्होंने कहा कि 2030 तक हम जीडीपी की उत्सर्जन तीव्रता की 45% की कटौती करेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड या ग्लोबल वार्मिंग कम करने के लिए। 2070 तक हम शुद्ध शून्य उत्सर्जन के टारगेट को प्राप्त करेंगे। 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन आधारित ऊर्जा स्रोतों से 50% संचयी विद्युत ऊर्जा स्थापित करने का क्षमता का लक्ष्य रखते हैं कि जितना भी हम ईंधन अपना प्रोड्यूस कर रहे हैं उसमें 50% हमारा नवीकरणीय ऊर्जा का रहेगा। 2030 तक का ये टारगेट था।
अब आ जाओ, आईएमडी के द्वारा एक विश्व प्रतिस्पर्धा रैंकिंग जारी की गई है, जिसे हम कहते हैं international institute for management development यानी आईएमडी, और इसमें टोटल 67 अर्थव्यवस्थाओं को शामिल किया गया। कितनी? सड़सठ अर्थव्यवस्थाओं को, जिसमें पहली रैंक दी गई है सिंगापुर को और 39 रैंक दी गई है भारत को। ठीक है, 39 रैंक किसे दी गई? भारत को दी गई है। आगे बात करते हैं सतत विकास रिपोर्ट 2024। देखिए 2015 में ही सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के लिए एक 17 गोल तैयार किए गए थे जो 2030 तक आपको एक्सेप्ट करने थे, यानी 2030 तक उस लक्ष्य को अचीव करना था, जिसमें 17 तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है ही है, साथ ही साथ 169 उप लक्ष्य भी निर्धारित किए गए और ये दोनों लाइनें स्टेटमेंट वाइज पूछ ली जाती हैं, जिसे 2030 तक प्राप्त करना है। अगर इसकी रिपोर्ट की बात करें तो इसकी रिपोर्ट जारी करता है आपका U N S D S N, अर्थात संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की जाती है। सतत विकास report 2024, United Nation Sustainable Development Solution Network, ये इसकी फुल फॉर्म होती है और इसके द्वारा ही यह रैंक जारी की जाती है। अगर हम इसकी थीम को देखें तो थीम थी इसकी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल और भविष्य का यूएन शिखर सम्मेलन। तो यहाँ पे आपको कई बार होता है कि इनकी थीम भी पूछी जाती है, लेकिन बाकी चीजों को छोड़ते हुए यहाँ आपको भारत की रैंक याद करनी है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 2024 में भारत ने एक सौ सड़सठ देशों में 109वां स्थान प्राप्त किया। मतलब भारत भी लगातार धीरे-धीरे प्रयास कर रहा है, लेकिन काफी स्लो प्रयास कर रहा है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव करने में। आगे देखते हैं cost of living city ranking, यानी कि सबसे महँगा शहर कौन सा है। अभी हमने पढ़ा वियना को पढ़ा था, दमिश्क को पढ़ा था कि सबसे सुरक्षित या रहने योग्य शहर। अब हम पढ़ रहे हैं सबसे महँगा और सबसे सस्ता शहर की बात करें तो देखिए अमेरिकी कंपनी मर्सर के द्वारा, अमेरिकी कंपनी मर्सर के द्वारा cost of living city ranking को जारी किया गया, जिसमें न्यूयॉर्क शहर को क्या किया गया, बेस्ट सिटी बनाया गया कि सभी शहरों की तुलना हम इससे करेंगे, क्योंकि दुनिया का सबसे महँगा शहर जो है वो है न्यूयॉर्क शहर। क्यों? क्योंकि न्यूयॉर्क में दुनिया के सबसे अधिक बिलियनियर्स रहते हैं, यानी कि अरबपति रहते हैं, करोड़पति नहीं अरबपति रहते हैं, और जहाँ पे पैसों की भरमार हो वहाँ पे कोई चीज सस्ती मिल ही नहीं सकती है, इसीलिए वो सबसे महँगा शहर माना जाता है। तो इसी को बेस बनाते हुए, इसी से कंपैरिजन करते हुए हांगकांग ने दुनिया का सबसे महँगा शहर होने का टैग जीता है। हांगकांग की बात करेंगे तो ये विश्व में रहने के लिए सबसे महँगा शहर होता है। हम सबसे रहने योग्य शहर की बात नहीं कर रहे हैं, लिवेबिलिटी इंडेक्स की बात नहीं कर रहे हैं, हम महँगे शहर की बात कर रहे हैं। और सबसे सस्ते शहर जो है वो नाइजीरिया के दो शहर हैं, एक तो नाइजीरिया की राजधानी है अबूजा और दूसरा लागोस। ये दुनिया के सबसे सस्ते शहर है, यानी कि हर एक चीज यहाँ पे बहुत सस्ती मिलती है। भारत में कौन सा शहर है? तो मुंबई है। भारत में मुंबई जो कि विश्व में 136वां स्थान प्राप्त करता है, भारत का सबसे महँगा शहर घोषित किया गया है।
आगे देखते हैं वैश्विक लैंगिक अंतराल report, global gender gap report, जो कि इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि इसको जारी करने वाला जो संगठन है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है, और ये एक ऐसा इंपॉर्टेंट संगठन है दोस्तों कि इसके द्वारा जितनी भी रैंक जारी की जाती है उसको जरा याद रख लेना, डायरेक्ट मिलान करने के लिए आता है कि भाई ये संगठन कौन सी रिपोर्ट जारी करता है। तो विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी की गई है। इसके बाद आप देखोगे कि इन्होंने जो रिपोर्ट जारी की, इन्होंने कहा इस रिपोर्ट के अनुसार कि अड़सठ पॉइंट पांच प्रतिशत, अड़सठ पॉइंट पांच प्रतिशत हमने विश्व में लैंगिक अंतराल को समाप्त कर लिया है। यानी किसी भी जगह अगर 100 लोगों की जरूरत है काम करने की, तो वहां पे लगभग अब अड़सठ पॉइंट फाइव प्रतिशत महिलाएं भी काम करने लगी हैं। और इस तरीके से इन्होंने कहा कि अगर हम पूरी लैंगिक अंतराल को समाप्त करना चाहते हैं पूरी दुनिया भर से, तो अभी भी हमें 134 वर्षों का और समय लगेगा आज की स्पीड के हिसाब से, अर्थात इक्कीस सौ अट्ठावन तक। यानी अभी हम 2024 में चल रहे हैं, हम इक्कीस सौ अट्ठावन ईस्वी तक जाके इस पूर्ण लैंगिक समानता को अचीव कर पाएंगे। लेकिन इन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है कि केवल यही है, दुनिया के कई सारे देश हैं जिन्होंने बहुत अच्छी रैंकिंग हासिल की। जैसे आइसलैंड दुनिया का सर्वश्रेष्ठ शहर माना गया जहां पे लैंगिक समानता सबसे अधिक है, यानी लगभग 93% इन्होंने लैंगिक समानता अचीव कर ली है आइसलैंड ने, 93%। और साथ ही साथ भारत की रैंकिंग की अगर हम बात करें तो विश्व लैंगिक अंतराल सूचकांक में भारत एक सौ उनतीसवें नंबर पे आता है, जिसमें बताया गया कि अब तक चौंसठ पॉइंट वन प्रतिशत लैंगिक अंतराल को समाप्त किया भारत ने, जबकि पिछली बार 2023 में अच्छी रैंक थी 127, इस बार दो रैंकों की गिरावट हमें देखने को मिली है। आगे देखते हैं वैश्विक शांति सूचकांक ग्लोबल पीस इंडेक्स की बात करेंगे तो institute for economic and peace द्वारा प्रतिवर्ष ये रिपोर्ट जारी होती है। Institute of institute for economic and peace द्वारा प्रतिवर्ष इसमें जारी की जाती है। फिर यहाँ पे कुल एक सौ तिरसठ देशों की बात की गई है यहाँ पे, ठीक है, एक सौ तिरसठ देशों की रैंकिंग। तो भैया दुनिया में सबसे शांतिपूर्ण देश कौन सा, क्षेत्र कौन सा है? तो दुनिया में सबसे ज्यादा शांतिपूर्ण क्षेत्र है वो है यूरोप। यूरोप विश्व का सर्वाधिक शांतिपूर्ण क्षेत्र है। अगर हम बात करें मध्य पूर्व और उत्तरी अफ्रीका, यानी मध्य पूर्व और उत्तरी अफ्रीका, ये दोनों ऐसे क्षेत्र हैं जो कि सबसे कम शांतिपूर्ण क्षेत्र हैं, यहाँ पे शांति नहीं है। और अगर हम देशों की बात करें, देश की, तो आइसलैंड एक ऐसा देश है जहां पे सर्वाधिक शांतिपूर्ण व्यवस्था बनी हुई है, और यमन एक ऐसा देश है जहां पे सबसे कम शांतिपूर्ण स्थिति बनी हुई है। भारत की रैंक की बात करें तो भारत को ग्लोबल पीस इंडेक्स में एक सौ सोलहवां स्थान मिलता है, 116। और भूटान जो कि दक्षिण एशिया का सबसे अधिक शांतिपूर्ण देश माना जाता है, भूटान दक्षिण एशिया का, क्योंकि भारत भी दक्षिण एशिया में आता है। और अफगानिस्तान की बात करेंगे तो सबसे कम शांतिपूर्ण देश है। तो दक्षिण एशिया में भूटान सबसे शांतिप्रिय है, भारत 116 नंबर पे, अफगानिस्तान सबसे अशांत देश है। ये सब चीजें हो गई।
सुरक्षा परिषद की बात कर लेते हैं, सिक्योरिटी काउंसिल की। तो देखिए इसमें United Nation Security Council UNSC में टोटल 15 सदस्य होते हैं, जिसमें 5 तो आपके परमानेंट मेंबर होते हैं जो कभी चेंज नहीं होते, बाकी 10 मेंबर ऐसे होते हैं जो प्रति 2 वर्ष के लिए चुने जाते हैं। तो जो स्थायी परमानेंट मेंबर है उसमें चीन, फ्रांस, रूस, यूके, यूके मतलब यूनाइटेड किंगडम और यूएसए, ये 5 देश ऐसे हैं जो पहले से ही परमानेंट मेंबर के रूप में और हमेशा बने रहते हैं। बाकी जो 10 आपके अस्थायी सदस्य हैं ये 2 वर्षों के लिए चुने जाते हैं। ध्यान देना कि इस वर्ष भारत अभी अस्थायी मेंबर के रूप में भी नहीं है, क्योंकि इसका कार्यकाल ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। तो 2024 में 5 सीटें ऐसी थी जिन पर चुनाव होना था, अप, अ, मतलब अस्थायी सीटों के लिए, जिसमें डेनमार्क जीतता है, ग्रीस जीत जाता है, पाकिस्तान है, पनामा है और साथ ही साथ और कौन है, अ, सोमालिया है। ठीक है, तो ये 5 नए कंट्री इसमें शामिल हुए सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य के रूप में। और जो वर्तमान में पहले से ही जो 5 सीटें बनी हुई थी उस पे कौन-कौन है, गुयाना है, दक्षिण कोरिया, सियरा लियोन, स्लोवानिया और अल्जीरिया। अभी इनका क्लास मतलब इनका जो, अ, ईयर है, टाइम पीरियड है, वो अभी बना हुआ है। फिर आगे देखते हैं पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक की बात करें तो भैया पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक यानी एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स एक द्विवार्षिक रिपोर्ट है, हर 2 साल में ये जारी की जाती है और इसमें भारत की स्थिति बहुत खराब है दोस्तों। क्यों? भारत की रैंक 176 मिली है, जबकि पिछली बार तो दोस्तों सबसे लास्ट में थे भारत, 180 नंबर पे था पिछली बार। अच्छा, सबसे बढ़िया रैंक किसको मिली है? अगर हम देखें ईपीआई 2024 में परफॉर्मेंस के मामले में समग्र रैंकिंग में एस्टोनिया जो कि पहले स्थान पे प्राप्त होता है, ये एक बाल्टिक देश है और यह पहली बार है कि इस सूचकांक में किसी यूरोपीय देश को, पूर्वी यूरोपीय देश को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ। क्योंकि दोस्तों एस्टोनिया ने लगभग 56% जो है कि क्या किया है, उत्सर्जन में कटौती की है। जो कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह का उत्सर्जन होता है 56% कटौती की और दुनिया में अब तक किसी भी देश ने एक झटके में एक साल में इतनी कटौती नहीं की थी। इस वजह से एस्टोनिया को नंबर 1 मिला। हालांकि भारत 176 नंबर पे था और लास्ट ईयर 2022 में तो दोस्तों अंतिम नंबर 180 पे था। ठीक है, आगे बात करते हैं, भारत वर्तमान में विश्व का तीसरा सबसे बड़ा ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जक है। इससे पहले आपका यूएसए और अम-, चाइना दोनों हैं। अब आ जाइए भैया क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग की बात कर लेते हैं। वीडियो अच्छी लग रही हो दोस्तों तो लाइक कर देना, साथ ही साथ चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लो। और इस PDF की जानकारी आपको 8527594636 इस नंबर पे WhatsApp करोगे तो पेड इन्फॉर्मेशन पूरी मिल जाएगी, अदर्स जीएस सब्जेक्ट्स की भी और करंट अफेयर्स की भी आप वहां से ले सकते हो। अब देखो कितना आसान मैंने कर दिया हर एक टॉपिक को कि जो इंपॉर्टेंट चीजें बस उसको पढ़ के चले जाओ एग्जाम में, वहां से आपके क्वेश्चन बन जाएंगे। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आपको हमारी वो Marathon Class को छोड़ देना है जो हमने पूरी डिटेल से पढ़ाई है। उसको पढ़ने के साथ आप इसे रिवाइज करते रहो ताकि लास्ट टाइम पे केवल आप इसे ही पढ़ के चले जाओ तो भी आपका काम हो जाएगा।
तो देखते हैं यहाँ पे क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग। देखो क्यूएस और टाइम्स हायर एजुकेशन जो सिस्टम है वो दो तरीके की रैंकिंग जारी करता है। एक तो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी की रैंकिंग जारी करता है और करता है वो एशियाई यूनिवर्सिटी की रैंकिंग। तो पहले हम वर्ल्ड की बात कर रहे हैं, तो वर्ल्ड की बात करें तो 4 जून 2024 को क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2025 जारी की गई है और अब तक का ये सबसे बड़ा रैंकिंग था, संस्करण था, क्योंकि इसमें विश्व भर के लगभग 1503 विश्वविद्यालयों को शामिल किया गया। कितने? 1503 विश्वविद्यालय की। और इनके द्वारा क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग के द्वारा देश का सर्वश्रेष्ठ, मतलब दुनिया का सर्वश्रेष्ठ जो विश्वविद्यालय है MIT, Massachusetts Institute of Technology. अभी एक मूवी बनी थी दोस्तों राजकुमार राव के ऊपर, जो श्रीकांत नाम से थी, जो एक ब्लाइंड पर्सन के नाम पे थी, उनको भी एमआईटी में एडमिशन मिला था। तो बहुत अच्छी इंस्पायरिंग स्टोरी है, आप देख सकते हैं, बहुत अच्छा लगेगा आपको देखने में, नेटफ्लिक्स पे होगी शायद, ठीक है। तो एमआईटी अमेरिका को लगातार तेरहवें वर्ष भी शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ। तो क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में एमआईटी टॉप पे है और सबसे अधिक इस बार अमेरिका के ही लगभग एक सौ छियानवे इंस्टीट्यूट को शामिल किया गया था 1503 में। तो पहले रैंक किसको मिली? एमआईटी को मिल गई। सेकंड रैंक किसको मिलती? इंपीरियल कॉलेज लंदन को मिलती है यूके में। और थर्ड रैंक मिलती है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी यूके की मिलती है थर्ड रैंक में। भारत की क्या स्थिति है? तो भैया इस 1503 यूनिवर्सिटीज में भारत की तरफ से केवल और केवल 46 संस्थान शामिल हुए थे, जिसमें सबसे बढ़िया रैंकिंग आईआईटी बॉम्बे को मिली थी 118 नंबर पे और आईआईटी दिल्ली को मिली थी 150वें नंबर पे। तो ये हो गई क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग। यात्रा एवं पर्यटन विकास सूचकांक की बात करें तो ये भी रिपोर्ट वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जारी करता है और ये हम लोग इस बार तीसरी रिपोर्ट पढ़ रहे हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की। तीन रिपोर्ट ऑलरेडी हमने इसके पहले पढ़ ली है। इसमें की पॉइंट्स क्या है कि 21 मई 2024 को वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा यात्रा एवं पर्यटन विकास सूचकांक की रैंक को जारी किया गया है और जिसमें पहली रैंक अगर हम बात करें, दुनिया ने सबसे पहले प्रेफरेंस दिखाई है यूएस से जाने की, यूएस से घूमेंगे। दूसरे नंबर पे स्पेन और भारत को 39 नंबर पे रैंक दिए कि भाई हम उनतालीसवें स्थान रखते हैं भारत को घूमने भ्रमण करने के लिए। फिर आ जाइए, तीन भारतीय साहित्यिक कृतियां M O W C A P क्षेत्रीय रजिस्टर में शामिल हो चुकी हैं। ये क्या है? यूनेस्को का है। अगर इसे आप देखोगे कि यूनेस्को ने उन्नीस सौ बानवे में मेमोरी ऑफ द वर्ल्ड कार्यक्रम को लॉन्च किया था, जिसको हम कहते हैं memory of the world committee for Asia and Pacific region. ये यूनेस्को के मेमोरी ऑफ द वर्ल्ड कार्यक्रम के लिए क्षेत्रीय मंच है। क्या है क्षेत्रीय मंच यूनेस्को के लिए? Memory of the world committee for Asia and Pacific, इस नाम से ये मंच है। और अगर आप इसे देखोगे कि इसकी जो आम बैठक हुई थी इस बार 6 से 10 मई 2024 के दौरान, ये मंगोलिया की राजधानी उलान बटोर में इसकी बैठक हुई थी, जहां पे टोटल विश्व में दो, अ, मतलब 20 नई कृतियों को इसमें शामिल किया गया कि हम इसे रिकॉर्ड के रूप में शामिल करेंगे। तो जिसमें भारत की भी तीन शामिल थी। कौन कौन सी? रामचरित मानस, पंचतंत्र और सहृदय लोचन, सहृदय लोक लोचन, इन तीनों को शामिल किया गया। रामचरित मानस की जानकारी आपको होनी चाहिए।
कि ये गोस्वामी तुलसीदास जी के द्वारा अवधी भाषा में रचित है। किसमें? अवधी भाषा में रचित है। साथ ही साथ तुलसीदास जी ने रामचरित मानस की रचना का आरंभ अयोध्या में विक्रम संवत 1631 यानी 1574 जब अकबर का शासनकाल था उस दौरान लिखनी शुरू की। पंचतंत्र विष्णु शर्मा के द्वारा रचित है और ये काव्य और गद्य में पशु दंत कथाओं के संकलन के बारे में कि इसमें पशुओं के जो दंत कथाएं हैं कहने वाली कहानी, इसमें यह संकलित है। हालांकि इसको पांच भागों में संग्रह होने के कारण ही इसे पंचतंत्र कहा जाता है। सहृदय लोकलोचन की बात करेंगे तो एक कश्मीर के एक शासक हैं, उन्हीं के दरबारी, अ, कवि थे, तो रचयिता थे ये आनंद वर्धन, इन्होंने इसकी रचना की है। आगे बात करते हैं वर्ल्ड फ्रीडम की बात करेंगे, यानी कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक। अब भैया यहाँ पे फ्रांस प्रतिवर्ष एक फ्रांसीसी एनजीओ है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। जब प्रेस की बात हो रही है तो प्रेस का मतलब होता है रिपोर्टर्स, तो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा इसको प्र-, प्रकाशित किया जाता है। और 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक, मतलब विश्व प्रेस स्वतंत्रता जो दिवस मनाया जाता है, इसी दिन इस रिपोर्ट को जारी किया गया। कब किया गया? 3 मई को। और इनकी जो थीम है ना, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों इस बार की, ग्रह के लिए प्रेस पर्यावरणीय संकट के सामने पत्रकारिता, यानी कि जो हमारा प्लेनेट है उसके लिए हमें प्रेस की फ्रीडम होनी बहुत जरूरी है, जो कि एक बहुत बड़ी संकट बना हुआ है। तो पहली रैंक है न-, नॉर्वे की और सेकंड रैंक है डेनमार्क की, यानी यहाँ पे फ्रीडम बहुत है प्रेस पत्रकारिता करने के लिए, आप कितनी भी आलोचना कर सकते हो। लेकिन इस मामले में भारत की स्थिति बहुत अत्यंत खराब है। 2024 में बस 2 अंकों का सुधार हुआ है, 159वीं रैंक मिली, जबकि 2023 में यही रैंक हमारी 161 नंबर पे थी। टाइम्स हायर एजुकेशन की बात करते हैं तो भैया यूके की पत्रिका है टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 जारी की गई है। अब देखो यहाँ पे टाइम्स हायर एजुकेशन ने क्या किया, एशिया की रैंक जारी कर रहा है, जहां बताया गया कि एशिया के महाद्वीपों के 31 देशों या क्षेत्रों को मिला के टोटल सात सौ उनतालीस विश्वविद्यालयों को इसमें रैंक दी गई, जिसमें जापान के सर्वाधिक 119 विश्वविद्यालय शामिल हैं और भारत के 91 विश्वविद्यालय शामिल हैं, जिसमें दूसरे नंबर पे आते हैं। लेकिन एशिया की जो सर्वश्रेष्ठ यूनिवर्सिटी मानी गई है वो मानी गई है आपकी सिंघुआ विश्वविद्यालय, जो कि चीन की है, इसको पहला स्थान मिला है। किसकी? सिंघुआ विश्वविद्यालय को। दूसरा अगर हम देखते हैं यहाँ पे भारतीय, अगर भारत के अंतर्गत देखें तो भारतीय विज्ञान संस्थान IISc, Indian Institute of Science and Technology, जो बंगलुरु का है, इसको समग्र रूप से 32 रैंक मिली और उसके बाद डायरेक्ट 119वीं रैंक मिलती है अन्ना विश्वविद्यालय चेन्नई में, ठीक है, जो कि राज्य विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है। विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट की बात कर लेते हैं भैया, ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स की बात करेंगे तो इसमें फिनलैंड जैसे देश जो स्कैंडिनेवियाई देश हैं, ये लगातार सातवें वर्ष भी विश्व का सबसे प्रसन्न देश घोषित किया गया। यहाँ पे कोई तनाव नहीं है, लेकिन जो तनाव सबसे अधिक है वो है अफगानिस्तान में, क्योंकि ये सबसे दुखी देश है, विश्व का सबसे दुखी देश माना गया है। भारत की क्या स्थिति है तो भारत में भैया बहुत ज्यादा खुशी नहीं है, 126वें स्थान पे गरीबी, भुखमरी, बेरोजगारी, अत्याचार, बलात्कार, बहुत सारी समस्याएं भारत में भी मौजूद हैं। 2023 में भी भारत की 126वीं रैंक थी और 2024 में भी, यानी कोई परिवर्तन नहीं हुआ।
अंतर्राष्ट्रीय शस्त्र हस्तांतरण प्रवृत्तियां 2023। अब आपको लगेगा कि सर आप बस केवल रीडिंग कर रहे हो, तो मैं रीडिंग नहीं कर रहा हूं, मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट से रूबरू करा रहा हूं जो आपको पढ़ के जाने ही जाने हैं। अगर आपको इसकी पूरी क्लास को डिटेल से समझना है, हर एक चीजों को कनेक्टिविटी के साथ समझना है, तो फिर इससे बेहतर है कि आप पहले मैराथन देखो, हमारी i-Drishti short notes playlist में मिल जाएगी इसी नाम से, i-Drishti के नाम से। वहां पे जब मैंने ऑलरेडी सारी चीजों को डिटेल कर दिया है, तो यहाँ पे तो बस मैं हर एक पॉइंट को एक दूसरे पॉइंट से कनेक्ट करते हुए जो इंपॉर्टेंट है फोकस दे रहा हूं कि हाँ इस तरीके से प्रश्न बन सकता है, तो बस उसको समझाना मेरा यहाँ पे काम रहेगा। अंतर्राष्ट्रीय शस्त्र हस्तांतरण रिपोर्ट ये सिपरी के द्वारा जारी की जाती है, सिपरी के द्वारा, जो कि 11 मार्च 2024 को इन्होंने बताया कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कितने हथियारों की खरीद फरोख्त की गई है, अर्थात कितना आयात और निर्यात किया गया। तो इसमें चार साल के ड्यूरेशन को कवर किया जाता है। 2019 से 2023 के दौरान जो शीर्ष पांच शस्त्र निर्यातक देश हैं, किन देशों ने दुनिया में सबसे अधिक हथियारों का निर्यात किया है, तो अमेरिका नंबर एक आता है जो कि बयालीस प्रतिशत हथियार इसने निर्यात किए। फ्रांस ग्यारह प्रतिशत है, थर्ड नंबर पे रूस भी है ग्यारह प्रतिशत, लगभग पॉइंट में है ये, ठीक है। और अगर निर्यातक तो हो गए, दुनिया में ऐसे कौन से देश हैं जो हथियार खरीद रहे हैं, तो भैया कोई और नहीं, हमारा भारत है। लगभग 9.8 प्रतिशत के साथ सबसे अधिक हथियार खरीदता है भारत। दूसरे नंबर पे सऊदी अरब है 8.4 प्रतिशत, थर्ड नंबर पे कतर है 7.6 प्रतिशत और फोर्थ नंबर पे यूक्रेन है 4.9 प्रतिशत। तो ये चार देश ऐसे हैं जो लगातार दुनिया में देश के हथियार खरीद रहे हैं। और भारत की अगर हम बात करें तो पिछले 2014 से 18 में जो कंपैरिजन करेंगे हम 19 से 23 के बीच में, तो इन दौरान भारत के शस्त्र आयात में लगभग 4.7 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। और जब से मोदी गवर्नमेंट आई है तब से डिजिटल स्ट्राइक जैसी चीजें और डिफेंस को बहुत मजबूत करना, पड़ोसी देशों को चुनौती देना, ये सभी चीजें करने के लिए हमें कहीं ना कहीं हथियारों की आवश्यकता पड़ेगी। इसीलिए हमने हथियार में आयात की वृद्धि 4.7 प्रतिशत तक कर दी है। अच्छा, भारत को सबसे अधिक हथियार की आपूर्ति कौन कर रहा है? रूस करता है। टोटल 36 प्रतिशत तो रूस देता है। दूसरे नंबर पे फ्रांस आता है 33 प्रतिशत और अमेरिका केवल 13 प्रतिशत देता है। विश्व में भले ये 42 प्रतिशत निर्यात कर रहा है, लेकिन हमें केवल 13 प्रतिशत ये देता है हथियार। अंकोर वाट की बात कर लेते हैं हम लोग दोस्तों। अंकोर वाट की बात करें, अंकोर वाट जो कि विश्व का आठवां अजूबा कहलाता है, अंकोर को यशोधरपुर के नाम से भी जाना जाता है। अंकोर को यूनेस्को के द्वारा 1992 में विश्व धरोहर सूची के रूप में शामिल भी किया था। साथ ही साथ विश्व की सबसे बड़ी धार्मिक संरचना होने के कारण इसे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में जगह भी दी गई। ये विश्व की सबसे बड़ी धार्मिक संरचना है। अच्छा, इसका निर्माण जो कराया गया था बारहवीं शताब्दी में सूर्यवर्मन द्वितीय के द्वारा कराया गया, जो कि एक राजा थे, और उस समय यह मंदिर के रूप में था, भगवान विष्णु को समर्पित मंदिर था। लेकिन धीरे-धीरे बारहवीं शताब्दी के अंत होने के साथ-साथ ये बौद्ध मंदिर में धीरे-धीरे परिवर्तित हो गया और वर्तमान में ये बौद्ध मंदिर के रूप में ही जाना जाता है। हालांकि इसे विश्व के आठवें अजूबे के रूप में नवाजा गया है। तो आपको बाकी सात अजूबे भी पता होने चाहिए, जैसे ताजमहल भारत का, कोलोजियम इटली का, माचू पिच्चू पेरू का, पेट्रा जॉर्डन का, चीन की महान दीवार, the statue of Christ Redeemer Brazil का और चिचेन इत्जा मैक्सिको के। तो ये बाकी सात आपके क्या हैं? ये विश्व के अजूबे हैं।
स्वीडन की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो स्वीडन नाटो का एक सदस्य बना है। स्वीडन की स्थापना अप्रैल 1949 में की गई थी, सॉरी नाटो की नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन का गठन हुआ, जिसका हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स यानी बेल्जियम में स्थित है। 7 मार्च 2024 को स्वीडन नाटो का 32वां सदस्य बन जाता है और इससे पहले 31वां सदस्य बन गया था हमारा फिनलैंड। हालांकि दोनों ने साथ ही अप्लाई किया था, लेकिन टर्की वगैरह के विरोध के कारण फिनलैंड को तो सदस्यता मिल गई लेकिन स्वीडन को नहीं मिल पाई। फिर एक साल लगा टर्की को मनाने में, तब जाके स्वीडन भी इसमें शामिल हो पाया है। कुछ प्रमुख नियुक्तियां पढ़ लेते हैं, जैसे यूनाइटेड किंगडम के जो प्रधानमंत्री थे, पहले भारतीय मूल के ऋषि सुनक जी थे, जो कि हमारे जी ट्वेंटी समिट में शामिल भी हुए थे, लेकिन अब वहां के एक नए प्रधानमंत्री बन गए कीर स्टार्मर। क्या नाम है उनका? Keir Starmer. Iran के राष्ट्रपति, क्योंकि ईरान के साथ भी भारत के संबंध महत्वपूर्ण है, अभी हाल ही में इनकी हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी। क्या नाम था उनका? इब्राहिम रईसी। तो इनकी जगह फिर एक नए राष्ट्रपति का चुनाव किया गया, मसूद पेजेस्कियन। क्या नाम है इनका? मसूद पेजेस्कियन। ये अब नए राष्ट्रपति हैं। इंडोनेशिया के राष्ट्रपति, जो कि पहले जोको विडोडो थे, अब उनकी जगह प्रबोवो सुबियांतो हैं, जो इंडोनेशिया के सबसे युवा राष्ट्रपति हैं। और आगे कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य, याद होगा आपको कि इससे पहले तंजानिया का पूछ लिया गया था पिछली बार 2022 में शायद पूछा गया था तंजानिया का, सामिया सुलू हसन के नाम से। तो अफ्रीका कॉन्टिनेंट में जब कोई भी महिला पहली बार प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति के पद पे पहुंचती है, आयोग तुरंत उस प्रश्न को उठाकर क्लिक करता है। तो तंजानिया वाले प्रश्न को पूछा गया था सामिया सुलू हसन के बारे में। तो इस बार आपको पढ़ना है कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य, इंपॉर्टेंट मैंने लिखा भी है। यहाँ की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है जूडिथ सुमिनवा तुलुका, जो में मतलब जूडिथ सुमिनवा तुलुका, जो कि 12 जनवरी जून 2024 को उन्होंने शपथ ग्रहण की थी। याउंडे घोषणा पत्र क्या है दोस्तों? देखिए याउंडे एक शहर का नाम है जहां पे देखो कि रिपोर्ट आई थी कि विश्व के जो मलेरिया के जो टोटल केस हैं वो 70% से अधिक केस तो केवल हमें 11 अफ्रीकी देशों में देखने को मिलते हैं। और इन 11 अफ्रीकी देशों के जो हेल्थ मिनिस्टर थे, स्वास्थ्य मंत्री, इन्होंने मलेरिया के उन्मूलन के लिए कैमरून के एक शहर याउंडे में बैठकर एक घोषणा पत्र तैयार किया और कहा कि अब मलेरिया से कोई नहीं मरेगा, क्योंकि हम 11 देश अफ्रीका में मलेरिया को समाप्त करने के लिए नए विकास पर काम करेंगे, नई स्ट्रेटजी पे। कौन कौन देश है? Burkina Faso, Cameroon, Ghana, Mali, Mozambique, Niger, Sudan, Uganda, Tanzania, Dominican Republic, Congo और नाइजीरिया। ये आठ मतलब ग्यारह पूरे देश हैं जिनके हेल्थ मिनिस्टरों ने याउंडे में बैठ के घोषणा पत्र जारी किया और मलेरिया उन्मूलन के लिए था। तो ये प्रश्न भी बन सकता है। आगे देखो कि वैश्विक आतंकवाद कुछ खास नहीं था, इसलिए मैंने हटा दिया इसको। पोखरा, एक डायरेक्ट प्रश्न पूछा जा रहा है कि भाई पोखरा कहाँ की पर्यटन राजधानी है, तो नेपाल की है। और पोखरा को झीलों का घर भी कहता है क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी लेक पाई जाती है।
आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक की बात करें तो ये रैंकिंग आपकी हेरिटेज फाउंडेशन के द्वारा जारी किया थी। किसके द्वारा? हेरिटेज फाउंडेशन के द्वारा, और प्रतिवर्ष उन्नीस सौ पंचानवे से जारी की जा रही है। वर्तमान में इकोनॉमिकली रूप से जो फ्री, इसका मतलब है कि सरकार का हस्तक्षेप बहुत ही कम या तो शून्य है हस्तक्षेप अर्थव्यवस्था में। सिंगापुर आएगा, स्विट्जरलैंड आएगा, आयरलैंड आएगा और ताइवान होगा। ये चार देश ऐसे हैं महत्वपूर्ण रूप से जो इकोनॉमिकली रूप से क्या है, फ्री है, कोई इंटरफेयर नहीं है। अगर भारत जैसे और देशों को देखा जाए तो भारत हो गया, रूस हो गया, ब्राजील हो गया, ऐसे देश लगभग बासठ ऐसी अर्थव्यवस्थाएं जो मोस्टली क्या है, अनफ्री है, यानी कि प्रायः गैर स्वतंत्र है, क्योंकि भारत सरकार भी आपको पता है कि अर्थव्यवस्था में बार बार हस्तक्षेप करती, बार बार नए नए नियमों और प्रावधानों को लेकर आती है। तो इस तरीके से अगर आप देखोगे इंडिया की रैंकिंग कितनी है, 126 है स्वतंत्र, आर्थिक स्वतंत्रता के रूप में। अब चलते हैं भ्रष्टाचार बोध सूचकांक के बारे में हम बात करते हैं। भ्रष्टाचार बोध सूचकांक, भ्रष्टाचार का मतलब ही दिख रहा है कि भाई ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा इसको जारी किया जाना था। किसके द्वारा? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा। तो ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा जारी किया था। इसमें कहा गया कि जीरो और एक को आधार बनाया गया है, अर्थात जीरो का जो अर्थ है वो सर्वाधिक भ्रष्ट माना जाता है और सौ का जो अर्थ होता है वो सर्वाधिक ईमानदार माना जाता है। रैंक वन आपकी डेनमार्क को दी गई, यानी इसको जो अंक दिया गया है वो सौ की तरफ दिया गया, यानी ये सबसे ईमानदार देश है। लेकिन 93 रैंक पे चार देश आते हैं, इंडिया, लेसोथो, मालदीव और कजाकिस्तान। ये चार ऐसे देश हैं जो भ्रष्टाचार के मामले में बहुत अधिक भ्रष्ट हैं। तो रैंकिंग कौन सी मिली? 93। लेकिन दुनिया का सबसे भ्रष्ट देश माना गया जो 180 नंबर पे है वो अंतिम स्थान पे सोमालिया आता है। सोमालिया हॉर्न ऑफ अफ्रीका में शामिल देश है जो अदन की खाड़ी के पास देखने को मिलता है, रेड सी के पास, ठीक है। गरबा की बात करते हैं। गरबा हमारे लिए यूपीएससी में भी प्रीलिम्स में प्रश्न आ चुका था, ये मैंने पिछली बार ही आपको पढ़ाया था। तो यूनेस्को की एक अंतर सरकारी समिति की बैठक की गई थी, 18वीं बैठक 5 से 8 दिसंबर 2023 को, और ये मध्य कसाने बोत्सवाना में आयोजित थी। बोत्सवाना क्या है? अफ्रीकी कॉन्टिन, मतलब अफ्रीकी कॉन्टिनेंट में साउथ अमेरिका से बाउंड्री शेयर करता हुआ एक देश है, और यहाँ पे मध्य कसाने में इसकी एक मीटिंग हुई थी और जहां पे बहुत सारी विश्व की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत को शामिल किया गया, जिसमें गरबा जो कि हमारे गुजरात का है, ठीक है, इसको भी शामिल किया गया। और इस तरीके से भारत की टोटल 15वीं अमूर्त सांस्कृतिक विरासत है। ये विश्व धरोहर स्थल जो 43 है उनसे अलग होता है, क्योंकि इसमें अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की बात की जाती है। हालांकि भारत खुद अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की अंतर सरकारी समिति का सदस्य, जो कि अभी इसका 4 साल का इसमें कार्यकाल भी बचा हुआ है। तो आप देखोगे कि 2022 से ही क्या है, 4 वर्षों के कार्यकाल के लिए है। अब यहाँ पे भारत की टोटल जो 15 अमूर्त सांस्कृतिक विरासत है उनको पढ़ लेते हैं।
सबसे पहले जो इस लिस्ट में नाम आया था वो रामलीला का आया था 2008 में, वैदिक मंत्र उच्चार 2008 में, पुट्टियम नाट्य कला 2008 में। उसके बाद रमन गढ़वाल हिमालय का, मुडियेट्टू केरल का, कालबेलियाई नृत्य राजस्थान का, छऊ नृत्य झारखंड वेस्ट बंगाल उड़ीसा का, लद्दाख का बौद्ध मंत्र उच्चारण, संकीर्तन मणिपुर का। फिर उसके बाद लास्ट के आपको ये याद रख लेने हैं कि योग को कब शामिल किया गया 2016, नवरोज को 2016, कुंभ मेला जो इलाहाबाद का था 2017, कोलकाता की दुर्गा पूजा 2021 और गुजरात का गरबा 2023 में हो गया। तो इस तरीके से टोटल इसको शामिल किया गया। आगे देखते हैं जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक। इसमें अगर आप देखोगे तो तिरसठ देशों के साथ साथ यूरोपीय यूनियन देशों को भी शामिल किया गया है और जलवायु संरक्षण में प्रदर्शन का मूल्यांकन किया जाता है इन देशों का मिलाकर, तिरसठ देश और यूरोपीय यूनियन। अगर आप इसको देखोगे तो ये रिपोर्ट आपकी 8 दिसंबर 2023 को जब कॉप 28 सम्मेलन किया जा रहा था यूएई दुबई में, तब वहां पे German Watch, Climate Action Network International और न्यू क्लाइमेट, इन तीनों संस्थाओं के द्वारा संयुक्त रूप से तैयार करके जारी किया जाता है। इसमें शीर्ष तीन स्थान किसी को भी नहीं प्राप्त हुए। ये शीर्ष स्थान किसी को नहीं प्राप्त हुए किसके अंतर्गत? ये आपका जलवायु परिदर्शन परिवर्तन प्रदर्शन, यानी कि कौन-कौन से देश ऐसे हैं जो जलवायु के परिवर्तन को संरक्षित कर रहे हैं कि किसी भी तरीके से सकारात्मक भूमिका होनी चाहिए। तो शुरू के तीन देशों ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया, इसलिए कोई भी तीन रैंक पे नहीं आया। इसकी शुरुआत ही रैंक फोर से होती है। फोर पे डेनमार्क रहेगा शीर्ष स्थान के रूप में, रैंक सेवन पे आपका भारत रहेगा और रैंक सिक्सटी सेवन जो कि सबसे लास्ट है सोमालिया रहेगा अंतिम रूप से इसमें। क्लियर है यहाँ पे। Time person of the year की बात करेंगे जो कि अमेरिकी पत्रिका है, एक टाइम पत्रिका। इसके फ्रंट कवर पे 2023 में अमेरिकी गायिका टेलर स्विफ्ट को जगह दी गई थी पर्सन ऑफ द ईयर के रूप में। हालांकि इससे पहले इनको 2017 में भी एक ग्रुप में शामिल करते हुए द साइलेंट ब्रेकर्स के रूप में इसमें इनको शामिल किया गया था। इस तरीके से टेलर स्विफ्ट दो बार स्थान प्राप्त करने वाली पहली महिला बन चुकी है जो टाइम पत्रिका के कवर पेज पे इनको जगह दी गई थी। क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग, अभी हमने वर्ल्ड रैंकिंग पढ़ी थी, अब हम पढ़ रहे हैं एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग की बात कर रहे हैं। तो यहां आप देखोगे कि एक ब्रिटिश कंपनी है क्यूएस, जो कि क्वेकरली साइमंड्स के नाम से जानी जाती है, यह प्रतिवर्ष जारी करती है। इसने टोटल एशिया के 856 संस्थानों को शामिल किया। इसमें इस बार सर्वाधिक 148 संस्थान भारत के शामिल हुए, लेकिन फिर भी एशिया की जो सर्वश्रेष्ठ यूनिवर्सिटी है वो पेकिंग यूनिवर्सिटी है चाइना की। रैंक टू में आपका हांगकांग यूनिवर्सिटी आती है। भारत की तरफ से रैंक 40 मिलती है आईआईटी बॉम्बे को और रैंक 46 मिलती है आईआईटी दिल्ली को। ठीक है, तो ये आपकी क्यूएस की एशियन यूनिवर्सिटी रैंक हो गई। आगे देखते हैं ग्वालियर और कोझिकोड की स्थिति। तो देखिए यूनेस्को के द्वारा जो क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क का प्रोग्राम चलाया जाता है, इसके अंतर्गत 31 अक्टूबर 2023 को, जो कि विश्व शहर दिवस घोषित किया जाता है, 31 अक्टूबर 2023 को विश्व शहर दिवस के रूप में जाना जाता है। इसी श्रेणी में ग्वालियर को संगीत श्रेणी में 2023 में और कोझिकोड को साहित्य श्रेणी में 2023 में क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क के रूप में शामिल किया गया। इससे पहले भी कुछ और भी हमारी ओल्ड क्रिएटिव सिटीज हैं, जैसे जयपुर हो गया, वाराणसी 2015 में, चेन्नई को भी संगीत श्रेणी में 2017 में दिया गया, मुंबई और हैदराबाद को भी 2019 में दिया गया, श्रीनगर को 2021 में दिया गया। और अगर हम बात करते हैं कि यूनेस्को के रचनात्मक शहरों की संख्या जो कि भारत की टोटल कितनी हो गई है, आठ हो गई इस तरीके से मिला के। कोझिकोड के बारे में एक और जानकारी शेयर कर दूं कि यूनेस्को ने साहित्य के शहर यानी कि सिटी ऑफ लिटरेचर के रूप में इसे मान्यता दी है, जो कि भारत का पहला साहित्य शहर है, लिटरेचर सिटी के रूप में इसे मान्यता दी गई है। फिर यहाँ पे ग्लोबल हंगर इंडेक्स के बारे में बात करेंगे जो कि चार संकेतकों पे आधारित है। तो पहला होता है अल्प पोषण यानी अंडर न्यूट्रिशन में, दूसरा होता है बाल दुबलापन चाइल्ड वेस्टिंग, तीसरा होता है बाल ठिगनापन चाइल्ड स्टंटिंग, और चौथा होता है बाल मृत्यु दर यानी कि चाइल्ड मोर्टेलिटी। ये चार रैंकों के आधार पर, चार संकेतक के आधार पर रैंक बनाई जाती है कि दुनिया में कौन से ऐसे देश हैं जो इन चारों पे खरे उतर पा रहे हैं या नहीं। हालांकि ये रैंक मतलब जो जारी की जाती है सूचकांक, ये कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वेल्ट हंगर हेल्प के द्वारा संयुक्त रूप से जारी की जाती है। और 2023 की अगर हम रैंकिंग की बात करें तो भारत को 111वीं रैंक मिली थी, जो कि एक गंभीर स्थिति का मामला था। और ये एक सौ सत्ताईस सॉरी, 125 देशों में इसकी गणना की गई थी। वर्तमान में अगर हम देखें तो 2024 की भी रिपोर्ट आ चुकी है, 28 अक्टूबर या 25 अक्टूबर को आई थी, और उसमें भारत को ये 105वां स्थान मिला है। तो 2023 में 111वां स्थान था और 2024 में 105वां स्थान था। दोनों को याद रख के आपको जाना है। टाइम्स वैश्विक विश्वविद्यालय रैंकिंग की बात करेंगे तो ब्रिटिश पत्रिका है टाइम्स हायर एजुकेशन के नाम से, वार्षिक प्रकाशन है ये, और इसने 1904 विश्वविद्यालयों को रैंकिंग दी थी टोटल इस बार। यूएसए के सबसे अधिक शामिल है इसमें एक सौ उनहत्तर विश्वविद्यालय इसमें शामिल है। रैंक वन पे अगर हम बात करेंगे तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी यूके की शामिल है, और भारत का आईआईएससी बंगलुरु कर्नाटक जो कि शीर्ष संस्थान है, इसको रैंक समूह में शामिल किया गया 201 से लेकर 250 के बीच में। और भारत के कितने शामिल हुए इस बार? इक्यानवे संस्थानों को शामिल किया गया है। अब आते हैं जी सेवन का पचासवां जो शिखर सम्मेलन है, 13 जून से 15 जून 2024 के दौरान इटली की अध्यक्षता में अपुलिया में आयोजित किया गया। कहां पे? अपुलिया में। और इटली ने जापान से यह अध्यक्षता ग्रहण की थी, यानी कि जो 49 वाला जो समिट था ये जापान में हुआ था। 50 वाला कहां हो रहा है? इटली में। लेकिन 51 कहां पे होगा? 2025 में, ये कनाडा की अध्यक्षता में होगा। अब जरा जी सेवन की स्टैब्लिशमेंट के बारे में कुछ बेसिक जानकारी ले लो कि भैया जी सेवन के जो संस्थापक देश थे उसमें कनाडा शामिल नहीं था, केवल सात देश थे, मतलब छह, France, Italy, Germany, USA, UK, Japan. इन्होंने मिलकर 1975 में इसकी स्थापना की थी, लेकिन आगे चल के 1976 में कनाडा भी इसमें शामिल हो जाता है जी सेवन में।
और यहाँ पे इनकी जो समिट हुई थी सात सदस्यों के साथ यूरोपीय यूनियन भी इसमें शामिल है। तो आधारभूत संरचना को ध्यान में रखते हुए इन्होंने कुछ परियोजनाओं को समर्थन किया, जैसे अंगोला में ये लोग लोबीतो कॉरिडोर को डेवलप करने की बात करते हैं, फिलीपींस में लुजोन कॉरिडोर को डेवलप करने की बात करते हैं, और मिडिल कॉरिडोर को भी, जो कि ट्रांस कैस्पियन अंतर्राष्ट्रीय परिवहन के रूप में जाता है, इसको भी डेवलप करने की बात करते हैं। और ग्रेट ग्रीन वॉल इनिशिएटिव, इसे भी, जो कि अफ्रीका के साहिल क्षेत्र में जो मरुस्थलीकरण हो रहा है, मृदा अपरदन हो रहा है, इसे रोकने के लिए भी इन चार प्रोजेक्ट को ये लॉन्च करने की बात करते हैं। आगे देखिए यहाँ पे अब ये आपका नोबेल पुरस्कार है जो कि आपको नहीं पढ़ना है क्योंकि 2023 का है, जबकि अब इस समय आपका 2024 का मिल चुका है, एक महीने से ऊपर होने वाला धीरे धीरे, तो आपको ये पढ़ना है 2024 का, जो कि मैं अभी अक्टूबर की जो current affairs अपडेट लेकर आऊंगा, क्योंकि इसमें तो पूरा सितंबर तक का है, तो अक्टूबर नवंबर का जो current affairs अपडेट मैं लेकर आऊंगा उसमें मैं नोबेल प्राइज को ऐड कर दूंगा, ठीक है। अब आ जाते हैं यहाँ पे कुछ और बचे हुए टॉपिक, जैसे कॉप 28 की बात करें तो UNF triple C, United Nation Framework Climate Action Change पे जो होता है, ये 30 नवंबर से लेके 13 दिसंबर के बीच में यूएई के दुबई में आयोजित किया गया था 2023 में, ठीक है। और यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी वो थी लॉस एंड डैमेज फंड को लागू करना। हालांकि इसकी बात तो 2022 में कर दी गई थी, लेकिन इसे लागू नहीं किया गया था, इंप्लीमेंट नहीं किया गया था। तो इसे लॉस एंड डैमेज फंड को लागू किया गया इस बार, और जिससे जलवायु संवेदनशील विकासशील देशों की मदद की जाएगी। और इस फंड का प्रबंधन वर्ल्ड बैंक को दिया गया 4 वर्षों के लिए कि आपको इसका मैनेजमेंट करना है। राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के नेतृत्व में ग्लोबल रिवर सिटीज अलायंस को 10 दिसंबर को लॉन्च किया गया, इसी में कॉप 28 में भी। साथ ही साथ कॉप 28 में भारत यूएनओ के रेस टू रेजिलेंस में भी शामिल हुआ और इस अभियान में जलवायु परिवर्तन से उत्पन्न चुनौतियों का समाधान करना होता है, तो भारत के भी कुछ नए नए क्रिएटिव आइडियाज जो है उसको शामिल किया जाएगा। साथ ही साथ कॉप 29 की बात करेंगे तो 2024 में अजरबैजान में होगा और कॉप 30 की बात करें 2025 में ब्राजील में होगा। अब यहाँ पे देखते हैं कॉप 28 में कुछ और भी चीजें थी, जैसे कुछ और लक्ष्य रखे गए थे कि 2030 तक हम लोग नवीकरणीय ऊर्जा को वैश्विक जो क्षमता है उसको 3 गुना किया जाएगा, लगभग 11,000 गीगावाट तक पहुंचाया जाएगा। और मोदी जी ने इसी दौरान ग्रीन क्रेडिट पहल को भी शुरू किया। और 2028 में कॉप 33 का आयोजन भारत में किया जाएगा, जो कि इससे पहले 2002 में हुआ था। तो आपको पूरा पता होना चाहिए कि कॉप 28 कहाँ पे हो रहा है, 29 कहाँ पे, ट्वेंटी, थर्टी कहाँ पे हुआ और कॉप 33 जो कि भारत में आयोजित होगा। अब यहाँ पर देख लेते हैं, इसी दौरान कॉप 28 में ही अगर आप देखोगे कि विश्व के सबसे बड़े एकल साइट सौर ऊर्जा संयंत्र Al Dhafra solar photovoltaic independent power project का भी उद्घाटन कर दिया गया था यूएई में।
मिनीमाता अभी समय क्या है? देखो भैया, ये 2013 में साइन किया गया था और 2017 में ये लागू किया गया। हालांकि इसका कॉप फाइव आयोजन किया गया नवंबर 2023 में जिनेवा स्विट्जरलैंड में और यूनेप के तत्वाधान में किया जाता है इसको। आगे जो कॉप सिक्स है, अगर हम इसकी बात करें तो इसका आयोजन चिली में किया जाएगा। कहां पे? चिली में। भारत भी मिनीमाता अभिसमय का जो है कि सदस्य बन चुका है, इसने रेटिफिकेशन दे दिया था 2018 में ही। जीपीएआई क्या होता है? Global partnership on artificial intelligence. इसका आयोजन न्यू दिल्ली में किया गया था भारत मंडपम में, चौथा जो है कि समिट था और 2023-24 के लिए भारत जीपीएआई परिषद का अध्यक्ष है। इसका मतलब है कि global partnership on artificial intelligence का भारत इस समय अध्यक्ष भी है और इसे 15 जून 2020 को लॉन्च किया गया था, जिसमें संस्थापक सदस्य कितने थे? 15 थे और भारत भी उसमें संस्थापक सदस्य के रूप में शामिल था, लेकिन वर्तमान में इसके 29 सदस्य हो चुके हैं। इसकी जो मीटिंग्स थी, जो पहली हुई थी दिसंबर 2020 में कनाडा में, दूसरी नवंबर 2021 में फ्रांस में, तीसरी नवंबर 2022 में जापान में हुई थी। तो ये तीन समिट आयोजित हो चुकी थी। चौथी आपकी भारत मंडपम दिल्ली में आयोजित की गई थी। और यहां पे अगर आप देखोगे कि पहला वैश्विक एआई सुरक्षा शिखर सम्मेलन तो 2 नवंबर 2023 को ब्लेचले पार्क यूके में आयोजित किया गया है। ब्लेचले जो घोषणा पत्र है वो फ्रंटियर एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जोखिमों से निपटने के लिए पहला वैश्विक समझौता है। क्या है? पहला वैश्विक समझौता है ये। और यहाँ पे कुछ खास नहीं है, बस ये अंतर्राष्ट्रीय निर्वाचन आप एक दो पढ़ सकते हो, जैसे न्यूजीलैंड के जो नए प्रधानमंत्री बने क्रिस्टोफर मार्क लक्सन बने हुए हैं, इक्वाडोर के जो प्रधान राष्ट्रपति बने हैं डेनियल नाबोआ बने हुए हैं, नाइजीरिया के राष्ट्रपति बोला अहमद टिनुबू बने, बांग्लादेश के राष्ट्रपति मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू बन चुके हैं, साइप्रस के राष्ट्रपति निकोस क्रिस्टोडोलाइडस बने हुए हैं और नेपाल के जो नए राष्ट्रपति बने हैं वो हैं रामचंद्र पैडोल हैं, ठीक है। और 19वें नंबर पे अगर आप नैम की बात करोगे, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट की, तो ये 19 से 20 जनवरी 2024 को युगांडा कंपाला में, मतलब कंपाला में युगांडा में इसका सम्मेलन किया गया। कंपाला एक शहर है युगांडा देश का, और इसकी जो थीम थी साझा वैश्विक समृद्धि के लिए सहयोग बढ़ावा देना। युगांडा वर्ष 2024 से 27 तक नैम का क्या रहेगा, अध्यक्ष बना रहेगा। और 1961 में इसकी स्थापना की गई थी। उस समय बेलग्रेड शामिल था, युगोस्लाविया शामिल था और भारत भी संस्थापक सदस्यों में शामिल था। हालांकि भारत की तरफ से नेहरू जी इसमें शामिल थे। सीएमएस कॉप 14 की बात अगर हम करें तो सीएमएस कॉप 14 का मतलब हो गया जो वन्य जीवों की प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण पर अभिसमय के पक्षकारों का एक सम्मेलन है, जो कि कॉप 14 की बैठक 12 फरवरी से लेकर 17 फरवरी 2024 तक समरकंद में आयोजित की गई थी, जो कि उज्बेकिस्तान का एक महत्वपूर्ण शहर है। साथ ही साथ कॉप 14 का जो स्लोगन था, प्रकृति की कोई सीमा नहीं होती, यानी कि नेचर नो नो बॉर्डर, मतलब कोई सीमा नहीं होती, nature no have not border, ऐसे करना था।
और आगे देखोगे कि जो 14 वाला समिट तो चल रहा है, लेकिन इससे पहले 2020 में गांधीनगर में कॉप 13 का इसका आयोजन गुजरात में किया गया था। कॉप 14 के दौरान ही प्रवासी प्रजाति चैंपियन कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया। कौन कौन से ऐसे देश हैं जिन्होंने प्रवासी प्रजातियों का संरक्षण बहुत बेहतर तरीके से किया? तो नौ चैंपियनों को जो मान्यता दी गई उसमें उज्बेकिस्तान है, भारत भी शामिल है, जर्मनी, यूके, यूरोपीय आयोग के सदस्य भी शामिल है। और इसे प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण पे जो सीएमएस आप पढ़ रहे हो ना, इसी को हम लोग बॉन कन्वेंशन भी कहते हैं, जो कि 1979 में साइन किया गया, 1983 में लागू किया गया। भारत ने भी 1983 में इसमें पक्षकार के रूप में अपनी सहमति दे दी थी। अब आते हैं हम जी ट्वेंटी समिट, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा। 9 से 10 सितंबर 2023 को भारत मंडपम न्यू दिल्ली में 18वां आयोजन किया गया और पहली बार ऐसा था कि जी ट्वेंटी का समिट भारत में आयोजित किया गया। ये भारत के लगभग 60 शहरों से लेकर 200 बैठकें आयोजित की गई, लेकिन उत्तर प्रदेश के चार महत्वपूर्ण शहर जहां पे इनकी बैठक की गई थी, एक थी लखनऊ में, वाराणसी में, आगरा में और ग्रेटर नोएडा में। ये चार ऐसे शहर थे उत्तर प्रदेश के जहां पे इनकी बैठक आयोजित की गई थी। अगर हम और जानकारी लेते हैं तो अफ्रीकन यूनियन को इसमें एक नया स्थायी सदस्य के रूप में चुना गया, तो अब ये जी ट्वेंटी से बढ़कर जी ट्वेंटी वन हो चुका है। हालांकि ऑलरेडी इसमें एक यूरोपीय यूनियन जैसा शामिल हो चुका है संगठन पहले से ही, लेकिन ये दूसरा संगठन है जो अफ्रीकन यूनियन के नाम से जाना जा रहा है। 1999 में जब जी ट्वेंटी की स्थापना हुई थी ना, उसके बाद ये पहली बार है कि 2023 में मोदी जी के नेतृत्व में पहली बार इस सदस्यता का विस्तार किया गया। साथ ही साथ जी ट्वेंटी में ही ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस का भी शुभारंभ किया गया और जो कि जैव ईंधनों के प्रमुख उत्पादक और उपभोक्ताओं का इसमें सदस्य होते हैं, जैसे यूएसए हो गया, ब्राजील हो गया, भारत हो गया, ये सब एथेनॉल के उत्पादन में शीर्ष हैं। और साथ ही साथ इसी में आईएमईसी यानी भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारे, जिसमें इंडिया, यूएसए, यूएई और यूरोपीय यूनियन आदि देशों ने इसमें समझौता कर पे साइन किया कि हम भारत को मध्य पूर्व यूरोपीय आर्थिक गलियारे से कनेक्ट करेंगे। साथ ही साथ इससे क्या होगा, इंडिया क्या करेगा, यूएई, सऊदी अरब, इसराइल, यूरोप तक गुड्स और सप्लाई सर्विसेज को सप्लाई कर पाएगा आराम से। और तो और भारत ने फिर अगली जो अध्यक्षता है वो ब्राजील के राष्ट्रपति लूला डी सिल्वा को मोदी जी ने गैवल सौंप दिया, जो एक हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट का जो हथौड़ा होता है ना, साइलेंट ऑर्डर ऑर्डर, उससे संबंधित होता है। और ये उन्नीसवां जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन होगा 2024 की अध्यक्षता ब्राजील में दी जाएगी। भारत की अगर और की पॉइंट जानते हैं कि भैया भारत इसका 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक इसका ऑफिशियली जो है कि अध्यक्ष भी था। भारत में जब इसका आयोजन किया गया तो इसकी थीम थी वसुधैव कुटुंबकम के नाम से, वन अर्थ अवर मतलब one earth one family and one future, ये इसका जो है कि थीम भी थी। इसके बाद अगर आप देखोगे यहाँ पे तो कुछ और खास है नहीं। और ये गंभीर चक्रवाती तूफान रेमल के बारे में देख लो, रेमल एक चक्रवाती तूफान है जो 22 मई 2024 को आया था, बंगाल की खाड़ी में आया था, यानी पूर्वी भारत के तट पे आया था और धीरे धीरे जो इसका लैंडफॉल हुआ बांग्लादेश के तटों पर जाके टकरा के गिर जाता है, जिसमें पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, बांग्लादेश काफी क्षति हुई यहाँ पे। और इसका जो नामकरण था रेमल, ये ओमान देश ने किया था, जिसका अरबी भाषा में शब्द होता है सैंड यानी बालू होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका कंप्लीट। और ये चंद्रयान जो मिशन दिख रहा है आपको, ये है साइंस शुरू हो जाएगा, लेकिन अभी साइंस को मैंने हाईलाइट नहीं किया, लेकिन इससे पहले मैं कोशिश करूंगा कि आपको यूपी स्पेशल आज तैयार कर लूं और कल इसकी क्लास आपको इसी तरीके से मॉर्निंग में 12 बजे से पहले मिल जाएगी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो क्या करना है आपको दोस्तों, लाइक कर लेना है, चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि अपने भाई को भी आप सपोर्ट कर पाओ, ठीक है। मैं आप लोगों का बस छोटा भाई हूं, बस एक प्रयास कर रहा हूं कि आपकी सफलता में जहां तक प्रयास मैं कर पाऊं उस योगदान को बढ़ाते रहूं और नए नए इनिशिएटिव लेकर, आइडियाज लेकर आपके सामने आता रहूं। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल पे सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों के साथ शेयर करो। और PDF के लिए आप हमारे WhatsApp टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हो, जो कि इसकी पेड PDF होती है। अदरवाइज आप इसकी क्लास से भी तैयारी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।